हेलो दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे biochemistry के unit fourth nucleic acid metabolism के बारे में। अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ना आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से फोकस से देखना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कुछ हमारे ऐसे टॉपिक्स आते हैं जो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, दिमाग खा सकते हैं, लेकिन आपके लिए उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम बात कर रहे हैं DNA और rna के बारे में। अब आप लोग जानते होंगे इनके स्ट्रक्चर कैसे बनते हैं, क्या बनते हैं, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, लेकिन उतना ही सेम टाइम ना उतना ही ज़्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक हमेशा आपके काम आएगा। ये नहीं है कि अभी एग्जाम में आपके यूनिट फोर्थ से क्वेश्चन आता है उसमें काम आएगा, आपके हमेशा ही काम आने वाला है। बाकी एक बार अगर बात करें कि इस यूनिट से कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट में आते हैं, तो देखो सबसे पहला मेजर क्वेश्चन तो हमारा वही है, explain structure and functions of DNA and RNA. तो इन दोनों के बारे में बताना पड़ेगा या कोई सा एक हमारा आ जाता है। फिर हमारे यहाँ बात करते हैं Biosynthesis ऑफ प्यूरिन्स या फिर पिरिमिडिन्स के बारे में। और इसके बाद हमारे यहाँ पे तीन क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो इनमें से मतलब कोई एक आएगा, जैसे DNA replication, DNA synthesis, इसको Transcription बोलते हैं, या फिर protein synthesis. तो इन तीनों में से ना कोई सा हमारा एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा और बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये तीनों ही हमारे DNA और rna से कनेक्टेड है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा Genetic code है, एक शॉर्ट नोट आया था, वो हमारा protein synthesis से कनेक्टेड है, तो इसी वाले पार्ट में मैंने कवर कर दिया, आपको अलग से कोई जरूरत नहीं है। और हमारा जो गाउट वाला है वो हमारा कैटाबॉलिज्म ऑफ प्यूरिन से कनेक्टेड है। तो ये सारे आपस में कनेक्टेड टॉपिक है, तो इन सब के बारे में इस वीडियो में हम बहुत अच्छे से जो है बात करने वाले हैं। आप देखो पूरी यूनिट एक वीडियो में कनेक्ट करेंगे तो भाई ऑब्वियसली बात है कि वीडियो हो जाएगी लेंथी, लेकिन आपको क्या करना है, अगर आपके मतलब वो है कैपेसिटी कि आप एक बार में पूरी वीडियो देख सकते हो तो देखो, बाकी टाइम स्टैम्प मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए तो अब अगर हम बात करें कि Nucleic Acid Metabolism एक्चुअल में क्या होता है, उससे पहले हमें जानना पड़ेगा Nucleic एसिड के बारे में, क्योंकि भाई इसी के बारे में आगे बात करनी है। तो Nucleic एसिड एक्चुअल में क्या होता है, तो नॉर्मल इसको बिल्कुल स्टार्टिंग से समझते हैं। आप लोग जानते हो कि हमारी ये पूरी बॉडी है, इस पूरी बॉडी का सबसे basic structural and functional unit क्या है, हमारे सेल्स होते हैं। यानी कि सेल्स ही वो सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी यूनिट है हमारी बॉडी की, जिससे मिल मिलकर मिल मिलकर हमारी कंप्लीट पूरी की पूरी बॉडी बनी होती है। अब अगर कभी आपने सेल्स को देखा हो या सेल्स के अंदर वाले पार्ट को देखा हो, तो सेल्स के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस। और ये न्यूक्लियस हमारी ऑल ओवर यानी कि मोस्टली सारे ही सेल्स में पाया जाता है। हमारी बॉडी यानी कि जो ह्यूमंस है उनके तो हर एक बॉडी के सेल्स में न्यूक्लियस तो हमारा पाया ही जाता है। अब ये जो हमारा न्यूक्लियस है ना, ये कंटेन करता है Nucleic एसिड को, और यही मेन हमारा क्या होता है, Nucleic Acid Metabolism. तो यहाँ पे Nucleic एसिड एक्चुअल में क्या है कि ये हमारे एक वो एसिड है जो हमारे सेल्स के न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है, नाम से आपको समझ आ रहा होगा। अब इसका मेनली काम क्या होता है, तो nucleic acid is none other than it is a DNA और rna, यानी कि जो Nucleic एसिड है वो हमारा DNA और rna के फॉर्म में ही हमारे सेल्स के अंदर प्रेजेंट होता है। अब ये DNA और rna क्या होते हैं, तो DNA और rna हमारे क्या होते हैं, जेनेटिक इंफॉर्मेशन कंटेन करते हैं। अब ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन से आप क्या समझते हो, तो कभी आपने नोटिस किया होगा कि आप लोग कभी देखना तो आपके या तो बाल आपके पापा जी से मिल रहे होंगे, फादर से मिल रहे होंगे, या आपकी आंखें अपनी मम्मी से मिल रही होंगी, या कई बार देखोगे जो कलर आपके पेरेंट्स का होगा, स्किन कलर होगा, वही आपका होगा। अगर वो काले हैं तो आप भी बहुत, बहुत चांस है कि ब्लैक होगे, और अगर वो गोरे हैं तो आपके भी चांस है आप व्हाइट हो गए, ठीक है। उसके अलावा और देखोगे बात करने का तरीका, चेहरा आप देखोगे कई बार मिलता जुलता होता है, कहते हैं ना भाई तू तो मम्मी पे गया अपनी, नहीं भाई तेरी शकल तो पापा ही से मिलती है। कई बार आपने हाइट देखी होगी, यानी कि हाइट मैच करोगे तो अगर किसी की फैमिली में फादर साहब लंबे हैं ना तो जो बेटा होगा उसके बहुत चांस है कि वो भी उसकी लंबाई खिंच जाएगी। अब क्वेश्चन आता है कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो पेरेंट्स के अंदर थी इन्फॉर्मेशन, यानी कि जो जैसे पेरेंट्स थे वो आखिर बच्चा उन्हीं की तरह क्यों हो रहा है, तो उसी के पीछे हमारा रीजन होता है इस Nucleic एसिड का। यानी कि Nucleic एसिड का जो DNA और rna होता है ये हमारी बॉडी की जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कंटेन करके रखता है, यानी कि जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है इसको अपनी बॉडी के अंदर रखता है। और जेनेटिक इन्फॉर्मेशन क्या होता है एक्चुअल में, हमारी बॉडी कैसी है, हमारी स्किन का कलर क्या है, हमारी आंखों का कलर क्या है, हमारे बालों का कलर क्या है, हमारी हाइट कितनी है, हमारा चेहरा किस तरह का है, ये पूरी की पूरी एक्चुअल में हमारी जो मतलब इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी इसके अंदर होती है। अब क्या होता है कि जब DNA मतलब सेल्स का रेप्लिकेशन यानी कि सेल डिवीजन होता है, आप लोगों ने ये पढ़ा होगा कि अगर हमारी बॉडी को ग्रोथ करना है तो हमारी बॉडी में सेल डिवीजन होते हैं। तो सेल डिवीजन के काम पे क्या होता है कि सबसे पहले जो न्यूक्लियस होता है ना उसी में डिवीजन होता है। वहां पे क्या होगा, जो DNA वगैरह होगा वो अपने आप को यहाँ पर रेप्लिकेट करेगा, यानी कि जो DNA RNA होंगे वो इस तरह दो पार्ट्स में डिवाइड होके और न्यूक्लियस को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। ये न्यूक्लियस दो में हो गया और उसके बाद ये हमारे दो अल्टरनेट सेल बना देते हैं। और इस वाला जो ये हमारा न्यूक्लियस है इसमें हमारी सेम इन्फॉर्मेशन होगी जो हमारी इसमें होगी, ठीक है। तो ये जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है ये जस्ट कॉपी हो जाती है। जैसे आप लोग मोबाइल में करते होगे ना, पहले करते थे भाई हमारे फोन में एक मूवी है, अब दोस्त कहता है भाई मेरे में डाल दे मुझे भी देखनी है, तो हमने क्या किया एक फोन से दूसरे फोन में वो मूवी डाल दी। अब ऐसा तो नहीं है कि भाई दोस्त के फोन से डिलीट हो गई, उसके फोन में भी है और हमारे फोन में भी है। सेम यहाँ पे होता है कि DNA RNA में हमारा कंसेप्ट जो है कॉपी हो जाता है, हमारा सेम इधर आ गया इधर आ गया। वही हमारा होता है जब हमारा जो है पेरेंट्स से मतलब चाइल्ड बच्चे वगैरह होते हैं, तो जो पेरेंट्स के अंदर जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी हमारी क्या है चाइल्ड्स के अंदर आ जाती है। बट ये हंड्रेड परसेंट सेम नहीं आती। अगर हंड्रेड परसेंट सेम आ जाएगी तो बच्चा बिल्कुल ही मतलब बाप जैसा हो जाएगा देखने में। अब भाई साउथ की मूवी तो चल रही नहीं है कि भाई अपने परदादा की से लेके सबकी शक्लें मैच ही करती जा रही हैं। यहाँ पे नॉर्मली क्या है पेरेंट्स के चाइल्ड आएगा तो उसमें कुछ उनके इन्फॉर्मेशन आती है, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हमारा एक तरह से आ पाता है, उनका कुछ आ सकता है जैसे आंखों का कलर, बाल का कलर, हाइट हो गया, तो ये स्किन कलर, तो ये कुछ हाफ चीज़ है, मतलब कंप्लीट नहीं आता लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन चाइल्ड के अंदर आ जाती है। और इसी तरह हमारे ये Nucleic एसिड इतनी ज़्यादा काम की और बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि यही एक्चुअल में है जो हमारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कंटेन करता है। तो अब अगर कोई आपसे पूछेगा कि भाई Nucleic acid metabolism nucleic acid क्या है, तो आप बता सकते हो कि Nucleic एसिड क्या है, हमारा एक DNA या rna होता है जो हमारे सेल्स के न्यूक्लियस के पार्ट में पाया जाता है और वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कंटेन करता है। और वो क्या करेगा, हमारे पेरेंट्स से इन्फॉर्मेशन हमारे अंदर लाता है, हमारे सेल्स जब आपस में डिवाइड करेंगे सेल डिवीजन, तब भी वो इन्फॉर्मेशन को इधर उधर शेयर करेगा, यानी कि सेल डिवीजन में काम आता है। और इसके बाद बहुत सारी और भी बातें हैं जो आप आगे इस वीडियो में जानते जाओगे। तो एक बेसिक इंट्रो आपको मिल गया।
अब हम जानते हैं कि Nucleic एसिड एक्चुअल में बना किससे होता है। <clears throat> तो मैंने आपको ये बता दिया कि Nucleic एसिड DNA और rna किसी भी एक फॉर्म में हो सकता है, यानी कि दोनों ही वैसे प्रेजेंट होते हैं, DNA rna दोनों ही होते हैं। अब जो Nucleic एसिड है ना, ये जो हमारा बना होता है, ये बना होता है न्यूक्लियोटाइड से। अब जब ढेर सारे हमारे न्यूक्लियोटाइड्स आपस में मिल जाते हैं इस तरह करके प्लस प्लस होके, यानी कि ये हमारे बॉन्ड से जुड़े होते हैं, तो जब ये ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स हमारे आपस में मिल जाते हैं तो ये बनाते हैं Nucleic एसिड को। न्यूक्लियोटाइड्स क्या, इसके बारे में अभी बात करेंगे। तो जब ये ढेर सारे न्यूक्लियोसाइड्स आपस में मिल जाते हैं, यानी कि मल्टीपल न्यूक्लियोसाइड मिलते हैं, तो उस प्रोसेस को हम पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स बोलते हैं। पॉली मतलब ढेर सारे, और न्यूक्लियोटाइड्स हमारा वो कंपाउंड है जिससे मिलकर हमारे Nucleic एसिड बने होते हैं। तो यहाँ पे जब ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड मिलते हैं तब हमारा जो है Nucleic एसिड देखने को मिल जाता है। तो अगर बात करें तो न्यूक्लियोटाइड्स एक्चुअल में क्या है, न्यूक्लियोटाइड्स हमारे बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं Nucleic एसिड के, यानी कि हमारी बॉडी जैसे सेल से मिलकर मिलकर बनी होती है, उसी तरह जो हमारा Nucleic एसिड है वो हमारा ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड से मिल मिलकर बना होता है। ये जो भी बातें हैं ना, इसको याद रखना, क्योंकि ये आपके पूरे वीडियो में हमेशा ही काम आने वाली है। अब ये जो हमारा न्यूक्लियोटाइड्स है ना, ये बेसिकली तीन मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। तो न्यूक्लियोटाइड्स में सबसे पहले आती है हमारी एक पेंटोज शुगर। अब पेंटोज शुगर क्या होती है, तो आपने कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पिछली वीडियो में पढ़ा था, जो हमारी यूनिट वन थी, और कार्बोहाइड्रेट्स में मेनली क्या होते हैं, ग्लूकोज वगैरह ऐसे हमारी चीज़ें आती है। और कार्बोहाइड्रेट्स को हम ग्लूकोज या फिर हेक्सोज क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसमें सिक्स कार्बन प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट, वो वाले कार्बोहाइड्रेट जिसके अंदर सिर्फ फाइव कार्बन कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं, उसको हम क्या बोल देते हैं, पेंटोज शुगर बोलते थे। कार्बोहाइड्रेट को शुगर तो हम बोल ही सकते हैं, और पेंटोज का मतलब होता है पांच, यानी कि ऐसा कंपाउंड, ऐसा कार्बोहाइड्रेट का कंपाउंड जिसके अंदर सिर्फ पांच कार्बन हमारे जो है प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पेंटोज शुगर के बारे में बात की जाए तो वो कुछ इस तरह की, यानी कि ये ओ वन इधर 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 इधर, तो और यहाँ पे ऐसे, तो यहाँ पे जो है एक दो तीन चार और पाँच, पाँच कार्बन कंपाउंड हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। और इस तरह का जो स्ट्रक्चर बनता है इसको हम क्या बोलते हैं, पेंटोज शुगर बोलते हैं। तो याद रखना ये कोई ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा सिंपल है तो आपको लगेगा भाई थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मैंने पहले ही बोला था, इसलिए ध्यान भी आपको जो है उतना ही ज़्यादा देना पड़ेगा और रब वगैरह रख सकते हो। तो न्यूक्लियोटाइड्स में पेंटोज शुगर होती है और उसका डायग्राम कुछ इस तरह का होता है। इसके बाद इसमें सेकंड हमारा कंपाउंड पाया जाता है नाइट्रोजनस बेस। अब जो नाइट्रोजनस बेस है इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे हमारा नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, यानी कि यहाँ पे जो भी कंपाउंड होगा उसमें हमारा नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। और बेसिकली हमारे यहाँ पे दो तरह के कंपाउंड पाए जाते हैं, और ये दोनों ऐसा नहीं है सिर्फ, या तो हमारा प्यूरिन्स होगा या फिर हमारा पिरिमिडिन्स होगा। तो इस तरह के दो टाइप्स के हमारे यहाँ पे जो है कंपाउंड पाए जाते हैं इस नाइट्रोजनस बेस में। अब ये जो हमारे कंपाउंड्स है ना, ये दोनों के दोनों कुछ हमारे बेस पेयर्स में प्रेजेंट होते हैं, ये आपको आगे समझ आएगा। बस इतना समझ लो कि प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स दो तरह के पाए जाते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर दोनों के अभी दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नाइट्रोजन बेस में जो हमारा प्यूरिन्स होता है वहाँ पे हमारे दो कंपाउंड होते हैं, एडेनिन और ग्वेनिन होते हैं। और जो हमारे पिरिमिडिन्स होते हैं यहाँ पे हमारे तीन पाए जाते हैं, यूरेसिल, थायमिन एंड साइटोसिन पाए जाते हैं। तो अब अगर देखा जाए तो यहाँ पे सेकंड हमारा मॉलिक्यूल नाइट्रोजनस बेस था और वहाँ पे दो तरह के कंपाउंड प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स पाए जाते हैं और टोटल हमारे पांच बेसेस होते हैं। प्यूरिन्स में हमारे दो एडेनिन और ग्वेनिन और पिरिमिडिन्स में हमारे तीन होते हैं यूरेसिल, थायमिन एंड साइटोसिन, ठीक है। तो ये आप समझ गए। अब हमारा इसमें थर्ड, थर्ड हमारा कंपाउंड पाया जाता है फॉस्फेट ग्रुप। अब ये फॉस्फेट ग्रुप इसको हम पी से डिनोट करते हैं, लेकिन मेन हमारा क्या होता है, ये वाला होता है phosphate group, double O O O H, O H, O H और ओ एच। तो ये हमारा होता है फॉस्फेट ग्रुप। और यहाँ पे क्या होता है, जब भी, और ये तीनों आपस में कनेक्ट होते हैं, कैसे कनेक्ट होते हैं मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे आप तीन चीज समझ गए कि Nucleic एसिड हमारा पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स होता है, मतलब न्यूक्लियोटाइड से मिल मिलकर बना होता है। और यहाँ पर जो एक न्यूक्लियोटाइड्स है यानी कि सिंगल न्यूक्लियोटाइड्स हमारा तीन अलग अलग कंपाउंड से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला आता है पेंटोज शुगर जो इस तरह होगी, दूसरा आता है नाइट्रोजनस बेस जो हमारा नाइट्रोजन कंटेनिंग एक बेस होता है और इसमें हमारे दो होते हैं प्यूरिन्स पिरिमिडिन्स। प्यूरिन्स में हमारे दो एडेनिन ग्वानिन और पिरिमिडिन्स में तीन यूरेसिल थायमिन साइटोसिन और लास्ट हमारा होता है फॉस्फेट ग्रुप और ये होता है, ठीक है। तो इस तरह के हमारे ये पूरा न्यूक्लियोटाइड्स मिलता है और इन तीनों को जब आपस में हम ज्वाइन कर देते हैं तब जाके हमारा एक न्यूक्लियोटाइड्स मिलता है। और जब ऐसे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स को हम आपस में ज्वाइन कर देते हैं तब जाके हमारा जो है Nucleic एसिड हमें देखने को मिलता है। तो इस तरह हमारा पूरा Nucleic एसिड इतना बना होता है। इसका स्ट्रक्चर ही आप देख रहे हो कि कितना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो अब यहाँ पे अगर बात करें हम Nucleic एसिड Metabolism के बारे में, तो इतना आप समझ गए कि Nucleic एसिड Metabolism में दो ही चीज़ें आती हैं, एक होता है मतलब synthesis और एक होता है उसका कैटाबॉलिज्म। तो जब Nucleic एसिड की हमारे पूरे की synthesis होती है, आप देख सकते हो किस तरह हो रही है, तो इस पूरे को हम बोलते हैं Nucleic एसिड मतलब एनाबॉलिज्म, जिसमें हमारी synthesis होगी और इसके बारे में हम पढ़ेंगे Biosynthesis of purines and pyrimidines में। और जब इसका ब्रेकडाउन होगा तब हम पढ़ेंगे कैटाबॉलिज्म के बारे में, ठीक है। इसके अलावा बाकी जो हमारा सेकंड पार्ट रहेगा उसमें हम DNA RNA के बारे में अच्छे से बात करेंगे। तो अब हम बात करें अगर न्यूक्लियोटाइड Biosynthesis के बारे में, तो देखो ये मैंने आपको बता दिया Nucleic एसिड से बने ढेर, मतलब Nucleic एसिड हमारे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड से, और न्यूक्लियोटाइड बेसिकली हमारे तीन कंपाउंड से मिलकर बना होता है। तो यहाँ पे तीन कंपाउंड कौन से, एक होती है पेंटोज शुगर, एक होती है फॉस्फेट ग्रुप और एक होता है नाइट्रोजनस बेस। तो अब अगर बात करें पेंटोज शुगर के बारे में, तो पेंटोज शुगर एक्चुअल में हमारे कार्बोहाइड्रेट्स का ही पार्ट होता है और इसमें बेसिकली क्या होते हैं, पांच कार्बन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो हमारा Nucleic एसिड है इसमें बेसिकली दो तरह के हमारे पेंटोज शुगर पाए जाते हैं, एक होता है हमारा राइबोज शुगर और एक होता है हमारा डीऑक्सीराइबोज शुगर। अब इन दोनों का मतलब क्या है और ये दोनों एक्चुअल में कहाँ काम आते हैं, तो पहले अगर हम बात करें राइबोज शुगर के बारे में, इसको बाद में देखेंगे। तो राइबोज शुगर देखो मेनली आपको मैंने क्या बताया कि Nucleic एसिड हमारे दो तरह के होते हैं, एक होते हैं हमारे DNA और एक होते हैं हमारे rna. अब एक्चुअल में जो इसका DNA और rna नाम पड़ा है ना, वो नाम हमारा इसी पेंटोज शुगर की वजह से पड़ा है। यकीन नहीं होता ना, चलो देखते हैं। तो rna की फुल फॉर्म क्या होती है, राइबो Nucleic एसिड। क्या होती है, राइबो Nucleic एसिड। यानी कि यहाँ पे क्या है, राइबो वर्ड आया, बाकी Nucleic एसिड हमारा सेम है। DNA की बात करें तो DNA की फुल फॉर्म क्या होती है, डीऑक्सी राइबो Nucleic एसिड। यानी कि यहाँ भी क्या है, Nucleic एसिड हमारा सेम है, लेकिन डीऑक्सी राइबो वर्ड हमारा पहले लग गया। अब अगर आप पेंटोज शुगर की बात करोगे तो ये हमारी दो तरह की है, राइबो शुगर यानी कि राइबो, जो RNA होता है उसमें राइबो Nucleic एसिड होता है, तो जो राइबो है वो हमारे राइबोज शुगर से कनेक्टेड होता है, और DNA में जो डीऑक्सी राइबोज है वो हमारा इसी डीऑक्सी के लिए कनेक्ट होता है। यानी कि अब हम सिंपल बात करें तो पेंटोज शुगर हमारी दो तरह की है, एक हमारी होती है राइबोज शुगर, एक होती है हमारी डीऑक्सी राइबोज शुगर। तो अब अगर यहाँ पे क्या है कि अगर हमारा जो पूरा का पूरा न्यूक्लियोटाइड्स बना है, इस पूरे न्यूक्लियोटाइड्स में अगर हम पेंटोज शुगर में क्या करते हैं, राइबोज वाला, यानी कि राइबोज वाली शुगर को चूज करते हैं, इन दोनों में से कोई एक ही लेंगे, तो जब राइबोज वाली चूज करते हैं ना, उस टाइम हमारा ये पूरा का पूरा जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा हमारा RNA. यानी कि जब हम इसमें राइबोज शुगर लेंगे तो ये पूरा का पूरा, यानी कि राइबोज शुगर में हम नाइट्रोजनस बेस फॉस्फेट ग्रुप सब मिला देंगे, तब जाके हमारा क्या बनेगा, RNA बनेगा। वहीं अगर हम राइबोज के यहाँ पे डीऑक्सी राइबोज शुगर ले लेते हैं तब हमारा ये हट जाएगा, तो यहाँ पे deoxy ribose sugar, nitrogenous base और फॉस्फेट, ये सारा मिला के हमारा क्या बनता है, DNA बनेगा। तो Nucleic एसिड हमारे दो तरह के हैं, DNA RNA. DNA में हमारा डीऑक्सी राइबोज वाली शुगर यूज होगी और RNA में हमारी राइबोज शुगर यहाँ पे यूज होती है। दोनों के स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिख रहे होंगे। अब अगर राइबोज शुगर का स्ट्रक्चर देखोगे, यहाँ ओ एस सिंगल, फिर पांच कार्बन, एक दो तीन चार और यहाँ पांच, और इसके साथ हमारा एक ओ एच कनेक्ट होता है, ठीक है। अब अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे देखो इधर ओ एच है, इधर ओ एच है और इधर ओ एच है, ठीक है। अब जो डीऑक्सी राइबोज होती है ना, डीऑक्सी, डी का मतलब क्या होता है, डिलीट करना, ऑक्सीजन मतलब क्या होता है, एक यहाँ पे हम हाइड्रोक्सी ग्रुप, जो हाइड्रोक्सी ओ एच ग्रुप होता है उसको हम यहाँ पे डिलीट करेंगे। तो अब अगर गौर करोगे तो डी RNA और सॉरी राइबोज और डीऑक्सी राइबोज में ये दोनों हमारे सेम है, बस एक जगह डिफरेंस है, वो हमारा क्या है यहाँ पे, यानी कि अगर हम क्या करें इस राइबोज में से इस वाले को यहाँ पे डिलीट कर दें तो हमारा क्या बन जाएगा, डी डिलीट और ऑक्सी हाइड्रोक्सी ग्रुप, तो डी ऑक्सी राइबोज, यानी कि राइबोज ही है लेकिन यहाँ पे क्या किया डी ऑक्सी, यानी कि यहाँ पे एक ओ एच ग्रुप को हमने हटा दिया, तो इसी का सेम हमारा कंपाउंड क्या बन गया, डीऑक्सी राइबोज बन जाता है। तो ये पेंटोज शुगर के बारे में आप समझ गए, दो तरह की होती हैं और क्या कैसे सारा फंडा समझ गए, डीऑक्सी DNA नाम से डी डी और राइबोज RNA आम से जहाँ पे समझ गए। अब हमारा होता है फॉस्फेट ग्रुप। अब जो फॉस्फेट ग्रुप होता है एक्चुअल में क्या है, ये भी हमारा एक पार्ट होता है, और फॉस्फेट आपको अगर याद हो एटीपी वीटीपी, तो ये मेनली हमारा एनर्जी के लिए काम आता है। तो फॉस्फेट ग्रुप आपको यहाँ दिख रहा होगा, तो इसका स्ट्रक्चर होता है पी डबल वन ओ, यहाँ पे ओ एच लगा होता है, यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे ओ एच, तीन हमारे हाइड्रोक्सी ग्रुप यहाँ पे लगे होते हैं। अब ये जो फॉस्फेट ग्रुप है, जब हमारे ये आपस में तीनों आपस में जुड़ते हैं ना, तो ये फॉस्फेट ग्रुप हमारा क्या करता है, पेंटोज शुगर से कनेक्ट होता है। अब किस तरह होगा, तो यहाँ पे अगर आपको ये दोनों दिख रही होंगे तो इसमें जो ये वाली जगह है, ये वाली जगह है ना, ये जगह हमारी यहाँ पे इस जगह से जाके क्या करती है, कनेक्ट करती है। तो यहाँ पे देखो, ये मैंने इसका एक रफ डायग्राम उठा लिया और यहाँ सी एच टू था, यहाँ ओ एस था। अब ओ एच क्या करेगा, इस वाले ओ एच से क्या करेगा, यहाँ पे बाइंड अप करेगा, और ओ एच ओ एच तो कर नहीं सकते, तो यहाँ पे हो जाता है माइनस एच टू ओ, और इसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा कि इधर का पूरा का पूरा एक एच और इधर का पूरा का पूरा एक ओ एच हट जाएंगे, एच टू ओ बाहर निकल गया और ये ओ हमारा डायरेक्टली जो है सी एच टू इससे जाके कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह हमारा ये पूरा एक बॉन्ड यहाँ पे बनता है, और इस पर क्या बोलेंगे हम, तो इसको हम बोलते हैं ईस्टर बॉन्ड। तो यहाँ पे देखा जाए तो ईस्टर बॉन्ड के थ्रू हमारे जो राइबोस शुगर है वो हमारी यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप से अटैच हो जाती है। तो इस तरह आप यहाँ समझ गए। अब हमारा थर्ड कंपाउंड होता है नाइट्रोजनस बेस। अब ये जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं ना, ये मेनली हमारे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड होते हैं। क्यों? और इसमें क्योंकि भाई नाइट्रोजन है, आपको पता है कि अगर कोई भी हमारा रिंग स्ट्रक्चर है और उसमें कार्बन के अलावा अगर कोई और कंपाउंड है तो वो हेट्रोसाइक्लिक हमारा हो जाता है। तो ये हेट्रोसाइक्लिक हमारा होता है। अब इसमें दो तरह के हो गए, प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स होते हैं। अब जो प्यूरिन्स होते हैं ये मेनली हमारे डबल रिंग वाले होते हैं, यानी कि यहाँ पे दो रिंग हमारी प्रेजेंट होती हैं। और जो पिरिमिडिन्स होते हैं ये हमारे मेनली क्या होते हैं, सिंगल रिंग वाले होते हैं। तो यहाँ पे मैंने इनका स्ट्रक्चर नहीं बनाया, लेकिन मैं यहाँ पे आपको शो कर दूंगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे जो ऊपर वाले दोनों हमारे स्ट्रक्चर हैं वो सारे के सारे हमारे प्यूरिन्स हैं दोनों, और क्योंकि ये हमारे क्या है डबल रिंगेड वाले आपको दिख रहे होंगे। और नीचे हमारे ये तीन है, ये हमारे क्या है यूरेसिल थाइमिन साइटोसिन, ये हमारे क्या है सिंगल बॉन्डेड सिंगल रिंग वाले हैं, तो ये हमारे तीन पिरामिडिन्स है, ठीक है। तो यहाँ आपको ये दिख जाएंगे। तो अब अगर एक हम कंप्लीट न्यूक्लियोटाइड देखें, यानी कि हमारा ये कंप्लीट अगर आपस में मिल जाए तो किस तरह बनेगा, तो ये हमारा फॉस्फेट ग्रुप, ये हमारी पेंटोज शुगर और ये हमारी एक नाइट्रोजनस बेस हो जाएगी, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पे हम गौर करेंगे तो ये देखो एडेनिन फॉस्फेट ग्रुप हमारे यहाँ जुड़ा है कहाँ से, जो पेंटोज शुगर थी उसका ये वाला जो सी एच टू था ना उसके ओ से यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने क्या बताया था आपका ये माइनस सी ए टू, यानी कि यहाँ पे पूरा का पूरा ये निकल जाएगा। कहाँ गया इधर हमारा, हाँ इधर देखोगे तो माइनस एच टू हमारा पूरा निकल जाएगा और ये वाला ओ एच, ये ओ एच हमारे कनेक्ट होंगे और ये O direct C H two से लग जाएगा। तो ये इस तरह हमारे यहाँ पे क्या कनेक्ट हो गए, ठीक है। अब जो हमारे न्यूक्लियोटाइड बेस थे यानी कि पिरिमिडिन्स और पायरिडीन था, इसका कोई भी एक हमने उठा लिया, तो एग्जाम्पल के लिए हमने एडेनिन ने लिया। अब एडेनिन हमारे एक प्यूरिन्स है और प्यूरिन्स की वजह से ये हमारा डबल स्ट्रक्चर वाला होता है, ये आपको दिख रहा होगा। तो इसमें क्या होता है कि ये वाला जो नाइट्रोजन है ना, ये हमारा यहाँ से, यानी कि इस तरह जो हमारा ये शुगर था इसका जो ये वाला ओ एच था, क्योंकि भाई ये और ये यहाँ पे बाइंड होता है, तो ये वाली जो जगह है ना यहाँ पे जाके हमारा कौन लगेगा, नाइट्रोजनस बेस लगेगा। तो यहाँ से पूरा ओ एच हट जाएगा और यहाँ पे ये एल लग जाएगा और ये पूरा जुड़ जाएगा। अब यहाँ पे भी जो है माइनस एच टू होता है, माइनस एच टू क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे जो एन एच होता है ऑलरेडी, यानी कि पहले से एन एच होता है, आप देखा यहाँ पे पहले से एन एच होता है और यहाँ पे हमारा ओ एच है, तो ये ओ एच और एक एच यानी कि एच, ये ओ एच और एक एच यानी कि हमारा एच टू हो गया, तो एच टू बाहर निकल के एन हमारा डायरेक्टली जो है यहाँ पे आपस में कनेक्ट हो जाता है। तो इस तरह हमारी ये बॉन्ड होती है और इस वाली बॉन्ड को हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बोलते हैं। तो दो तरह के बॉन्ड होते हैं, इधर हमारा ईस्टर बॉन्ड लगता है, इधर हमारा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड लगता है और इस तरह हमारा पूरा एक न्यूक्लियोटाइड्स बन के फॉर्म हो जाता है। अब मेरा अगर आपसे क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान लगा के बताओ कि ये स्ट्रक्चर हमारा है, ये DNA का है कि rna का है, थोड़ा सा सोचो भाई, पता लग जाएगा। तो अगर आप गौर किया होगा तो पॉज करके आपको दिखा होगा कि देखो यहाँ पे एक ओ एच है हमारा और यहाँ पे हमारा केवल एक एच है, यानी कि केवल एक एच से हमको क्या पता लग रहा है कि केवल एक एच का मतलब यहाँ ओ एच नहीं है, तो ये हमारा क्या है डीऑक्सीराइबोज है। और अगर यहाँ पे डीऑक्सीराइबोज वाली शुगर है तो ये पूरा का पूरा हमारा क्या हो जाएगा, DNA का स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो एक्चुअल में ये हमारा एक DNA का एक रफ स्ट्रक्चर है, ठीक है। बाकी ये हमारा एक न्यूक्लियोटाइड्स है, DNA का एक न्यूक्लियोटाइड है। इसके बाद भी जब ऐसे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स हमारे आपस में जुड़ते हैं ना, तब जाके हमारा एक DNA या फिर Nucleic एसिड हमारा फॉर्म होता है। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो ये मान लो हमारा एक पूरा का पूरा रफ हो गया, ये पेंटोज शुगर हो गई, ये नाइट्रोजनस बेस हो गया, ये हमारा फॉस्फेट ग्रुप हो गया, और इस तरह ये आपस में यहाँ पे पूरा का पूरा कनेक्ट है, ठीक है। और यहाँ नाइट्रोजन बेस में या तो हमारा प्यूरिन्स लगेगा या पिरिमिडिन्स लगेगा। एक और बात जान लो, अगर हम क्या करें, ये जो हमारा स्ट्रक्चर है अगर इसमें हम फॉस्फेट ग्रुप ना ऐड करें तो केवल पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस इन दोनों को मिला के हमारा जो बनता है उसका नाम क्या होता है, ग्लाइकोसाइड होता है। क्या होता है, ग्लाइकोसाइड होता है। और अगर इसमें हम फॉस्फेट ग्रुप भी मिला दें, यानी कि ये तीनों मिल जाते हैं, तब इसको जो हम न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो न्यूक्लियोसाइड्स हमारे जब ये दोनों हैं, न्यूक्लियोटाइड जब ये तीनों हमारे मिले होते हैं न्यूक्लियोटाइड। और हमें कोई भी Nucleic एसिड RNA या DNA बनाने के लिए ऐसे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स आपस में जो है अटैच करने पड़ते हैं। तो वैसे तो ये टॉपिक आपके बाद में आएगा, लेकिन रफली थोड़ा अगर मैं आपको दिखा दूं तो जैसे मैंने आपको दिखाया था ना अभी स्ट्रक्चर, ये पेंटोज शुगर है, ये नाइट्रोजनस बेस कोई सा हमारा एक जुड़ा होता है, थायमिन यहाँ पे लगा है, और ये हमारा फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। तो इस तरह जब ये फॉस्फेट ग्रुप हमारा है ना, इधर से ये वाला जो हमारा नेक्स्ट वाला पेंटोज शुगर और यहाँ पे एडेनिन है और यहाँ फॉस्फेट है, इसका थर्ड वाला, ये पेंटोज शुगर का थर्ड कार्बन हमारा इससे जुड़ जाएगा, फिर ये यहाँ जुड़ेगा, फिर इसका इधर जुड़ जाएगा, यहाँ जुड़ेगा। तो इस तरह आपस में ये सारे के सारे कनेक्ट हो जाते हैं। और जब ये हमारे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स आपस में कनेक्ट हो जाते हैं ना, तब इसको जाके हम कंप्लीट क्या बोलते हैं, एक Nucleic एसिड बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे नहीं होता, तब हम जाके इसको जो है Nucleic एसिड बोलते हैं। चलिए, तो अब आप जो है न्यूक्लियोटाइड के एक बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में समझ गए होंगे, और आपको ये भी पता है कि जो हमारे DNA, RNA या फिर Nucleic एसिड है वो हमारे इन्हीं, यानी कि ये जो हमारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं इन्हीं से मिलकर बना होता है। तो अब हम क्या करते हैं भाई, इसका स्ट्रक्चर पता लग गया, तो पहले हम क्या करेंगे, अब DNA और RNA के स्ट्रक्चर एंड फंक्शन के बारे में बात करते हैं। यानी कि अब जो हमारे टॉपिक है जैसे biosynthesis of purine, pyrimidine, catabolism, hyperuricemia, gout, इन सबको हम क्या करेंगे बाद में, अभी थोड़ी देर बाद कवर करेंगे। पहले हम कवर करते हैं structure and function of DNA, RNA, उनके function, DNA replication, tRNA synthesis, genetic code और Translation synthesis, ये सारे टॉपिक को हम जो है पहले कवर करते हैं। तो देखो, जब भी ये क्वेश्चन आपके सामने आएगा, पहले आपको क्या करना है कि स्ट्रक्चर फंक्शन Nucleic एसिड क्या है, आपको Nucleic एसिड की डेफिनेशन भी लिख देना, क्योंकि अलग से आता है, यहाँ मैंने लिखी नहीं है। आप Nucleic एसिड की डेफिनेशन भी जरूर यहाँ पे मतलब लिख देना। उसके बाद यहाँ बात करें तो Nucleic एसिड हमारा DNA और RNA दो टाइप्स का होता है। इसके बाद बात करें तो Nucleic एसिड हमारा न्यूक्लियोटाइड्स का बाई पॉलीमर होता है। इसका मतलब क्या है, पॉलीमर मतलब होता है जब हमारे कोई भी मतलब दो या दो से ज़्यादा चीज़ें होती हैं। तो यहाँ ये न्यूक्लियोटाइड्स हमारे हैं ना, जब ये ढेर सारे बहुत ज़्यादा मात्रा में आपस में अटैच हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, तो इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, पॉलीमर्स बोलते हैं। और बायोपॉलीमर मतलब क्या है, बॉडी के अंदर हो रहा है। तो जब ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स क्या हो जाते हैं, आपस में अटैच होने लगते हैं, अटैच होने लगते हैं, तब जाके क्या करते हैं, वो हमारे Nucleic एसिड यानी कि DNA और RNA को फॉर्म करते हैं।
बाकी अगर आपको याद हो हमारी फर्स्ट डेफिनेशन ही क्या है, nucleic acids are those molecules which is made up by the polymerization of nucleotides, यानी कि ये हमारे न्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमराइजेशन से बने होता है। तो ये जो हमारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं ये हमारे बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं Nucleic एसिड के, और ये कंटेन करते हैं pentose sugar, phosphate group and the nitrogenous base. तो ये बेसिकली आप इतना फंडा कहीं भी मतलब कोई भी क्वेश्चन आता है RNA DNA या इससे कनेक्टेड, आप Nucleic एसिड की ये डेफिनेशन लिखकर आ सकते हो। इसके बाद बात करें DNA RNA की, तो अब आपको ये लिख गया। उसके बाद या तो ये क्वेश्चन यानी कि DNA के बारे में या फिर RNA के बारे में कोई सा एक इंडिविजुअल आएगा, तो जो भी आता है आप यहाँ पे इस तरह लिख के शुरू कर सकते हो, या फिर दोनों आएंगे तब आप ये करके पूरा अच्छे से करके आना, ठीक है। तो DNA को अगर हम बात करें तो DNA हमारा होता है डीऑक्सी राइबो Nucleic एसिड। अब डीऑक्सी राइबो ये वैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है। डीऑक्सी राइबो का मतलब क्या है यहाँ पे कि जो हमारी पेंटोज शुगर होगी उसमें डीऑक्सी वाला हमारा पहला पार्ट प्रेजेंट होता है। तो जो DNA है वो कंटेन करता है न्यूक्लियोटाइड्स को, कौन कौन से, डीऑक्सीराइबोज शुगर को, और इसमें डबल स्ट्रैंडेड होता है। इसका मतलब क्या है ये आपको अभी समझ आएगा। बाकी इसमें शुगर फॉस्फेट की बैकबोन होती है, ये आपको अभी समझ आएगा। इसके बाद नाइट्रोजनस बेस के बारे में बात करें तो जो DNA है ना उसमें हमारे प्यूरिन्स में तो पाए जाते हैं एडेनिन और ग्वानिन। क्या पाए जाते हैं, एडेनिन ग्वानिन। लेकिन जो पिरामिडिन्स थे, अभी मैंने आपको बताया कि पिरामिडिन्स हमारे बेसिकली क्या है, उसमें तीन चीज़ें होती हैं। पिरामिडिन्स में हमारी क्या क्या होती हैं यहाँ पे, हमारी यूरेसिल, थाइमिन एंड साइटोसिन। अब यहाँ पर अगर गौर करेंगे तो जो हमारा DNA होता है ना उसमें साइटोसिन और थाइमिन पाया जाता है, यानी कि यहाँ पे ये दिख रहा होगा साइटोसिन और ये दिख रहा होगा थाइमिन। तो ये दोनों जो हमारे होते हैं ये पाए जाते हैं हमारे DNA के अंदर में। अब RNA में अगर बात करें तो RNA में ये थाइमिन की जगह हमारा यूरेसिल आ जाता है। यहाँ पे आपको क्या समझ आ रहा है कि जो DNA है उसमें हमारा नाइट्रोजनस बेस होता है, उसमें हमारे एक चीज यानी कि यूरेसिल नहीं होता है, यहाँ पे क्या होता है साइटोसिन और थाइमिन पाया जाता है, और प्यूरिन्स में हमारा एडेनिन और ग्वानिन पाया जाता है। बाकी फॉस्फेट ग्रुप हमारे यहाँ प्रेजेंट होता है। तो अब अगर इनके स्ट्रक्चर के बारे में देखो, वैसे मैं जनरल देखना है तो बस सबके स्ट्रक्चर मैंने बना दिए हैं। डीऑक्सीराइबोज ये पूरा दिख रहा होगा, और राइबोज से क्यों अलग है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा ओ एच ग्रुप है वो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे सिर्फ एच ग्रुप है। फॉस्फेट ग्रुप आपको ये पूरा दिख रहा होगा, और यहाँ से हमारी जो है लिंकेज शुरू होगी कौन सी, ये जगह पे, और ये जो आपस में जुड़ते हैं तब हमारा कौन सा ग्रुप बनाते हैं, ईस्टर ग्रुप बनाते हैं। फिर ये हमारे नाइट्रोजनस बेस हैं जो आपको यहाँ दिख रहे होंगे, और यहाँ पे हमारे दो होते हैं एडेनिन ग्वानिन, तो यहाँ पे एडेनिन ये हमारा हो गया और इधर हमारे ये ग्वानिन हो गया। तो दोनों के स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, ठीक है। अब हम यहाँ बात करें तो ये हमारे जो पिरिमिडिन थे साइटोसिन और थाइमिन, ये आपको दिख रहे होंगे, ये हमारा साइटोसिन है और ये हमारा थाइमिन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर कंप्लीट स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, ये हमारा फॉस्फेट ग्रुप हो गया, यहाँ पर ये जुड़ा है, और ये हमारा डीऑक्सीराइबोज हो गया क्योंकि यहाँ पे OH नहीं है, और ये हमारा एडेनिन। अब भाई चारों में से कोई सा एक जोड़ सकते हैं, तो हमने यहाँ पे एडेनिन लगा दिया, तो ये हमारा नाइट्रोजन बेस है। और यहाँ पे अगर देखोगे तो इस तरह का एक हमारा रफ स्ट्रक्चर बनता है। तो ये हमारा ईस्टर बॉन्ड है, ये हमारा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है जो यहाँ पे इनके बीच बना है, ये ग्लाइकोसिडिक है, इनके बीच जो बना है ये हमारा ईस्टर बॉन्ड होता है, ठीक है। और दोनों को मिला के हम जो मतलब फिर आपस में आगे आपको पता लगेगा। बाकी जो DNA वो हमारा एक डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है। इसका मतलब क्या है कि इसमें टू स्ट्रैंड हमारे प्रेजेंट होते हैं। अब आप लोगों ने ये वाले स्ट्रक्चर तो जरूर ही देखे होंगे।
तो इसमें क्या होता है कि ये जो हमारा होता है ना, इस एक को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रैंड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्ट्रैंड। एक तरह से हमारे डंडी टाइम मान लो तो यहाँ पे डबल होती हैं, दो होते हैं, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डबल हेलिक्स स्ट्रैंड बोलते हैं। यानी कि यहाँ पे दो आपको इस तरह दिख रहे होंगे, एक और एक रेड कलर में आपको दो दिख रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा ये जो स्ट्रैंड्स होते हैं ये हमारे एंटी पैरेलल होते हैं, और इसका मतलब क्या है ये मैं अभी आपको बता दूंगा। तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि भाई आपको स्ट्रक्चर पता होना जरूरी होना चाहिए। और ये मैंने आपको स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड, यानी कि थोड़ी देर पहले अगर आपने वीडियो स्किप करके आप डायरेक्टली इस पार्ट पे आए होगे तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये जो मैंने आपको न्यूक्लियोटाइड Biosynthesis में बताया था कि न्यूक्लियोटाइड्स हमारा कैसे बनता है, फॉस्फेट, फॉस्फेट, नाइट्रोजनस ये होते हैं, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर, इसके बारे में बताया था। थोड़ा सा बैक करके आप इसको देख सकते हो, टाइमिंग आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर बात करें इस DNA के अब स्ट्रक्चर, फाइनल स्ट्रक्चर के बारे में, तो देखो आपको मैंने क्या बताया कि एक हमारा जनरल, आपको ये दिख रहा होगा इस तरह का हमारा क्या होता है, एक जनरल पूरा स्ट्रक्चर बन जाता है जो आपको यहाँ दिख रहा होगा। अब मैंने आपको क्या बोला, ये एक न्यूक्लियोटाइड्स है। अब जब आपस में ऐसे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में कनेक्ट होते हैं ना, तब जाके क्या करते हैं वो किसी भी एक DNA, RNA या फिर Nucleic एसिड को बनाते हैं। अब ये आपस में कनेक्ट कैसे होते हैं, तो ये हमारे कनेक्ट होते हैं फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा। अब इसका मतलब क्या होता है, तो मैंने आपको क्या बताया कि ये जो बॉन्ड होता है ये हमारा ईस्टर होता है। अब जब ये आपस में कनेक्ट होते हैं ना, तो ये फॉस्फेट से हमारा नेक्स्ट जो राइबोज है उसका यहाँ पे कंपाउंड होता है। जैसे मान लो ये हमारा एक नॉर्मल हो गया ना, यानी कि यहाँ पे है। अब अगर इसी का एक और यहाँ पार्ट करो तो यहाँ पर जो थर्ड नंबर का कार्बन है, ये आपको यहाँ पर अगर देखोगे ये पूरा, तो यहाँ पे पांच कार्बन होते हैं हमारे इस शुगर में। तो पहला कार्बन हमारा यहाँ होता है, तो एक, दो, तीन, चार और पांचवा कार्बन हमारा ये होता है। अब ये फिफ्थ कार्बन पे क्या हो रहा है, हमारे यहाँ पे ये फॉस्फेट ग्रुप पूरा लगा हुआ है, तो ये पांच कार्बन का होता है, इधर ऑक्सीजन होता है, इसीलिए इसको पेंटोज शुगर बोलते हैं क्योंकि इसमें पांच कार्बन हमारे प्रेजेंट होते हैं। अब क्या होता है यहाँ पे जो हमारी ये वाली जगह है पांच में, यहाँ से फॉस्फेट ग्रुप लग गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हमने पहला लिया, यहाँ पे मान लो इसमें हमारा नाइट्रोजनस बेस में थायमिन लगा था, हमने यहाँ पहला लिया और यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप हमारा अटैच हो गया। अब इसके साथ हमें ऐसे और ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड जोड़ने होते हैं, तो जब हम इसके दूसरे वाले को जोड़ते हैं ना, तो उस टाइम क्या होता है कि दूसरा वाला जो है ये है, इसका जो थर्ड पोजीशन वाला कार्बन होता है वो हमारा यहाँ फॉस्फेट के साथ जाके बाइंड करेगा। नहीं समझ आया? अब मान लो यहाँ पे मैं अगर एक और इसी तरह का एक और लेता हूँ, तो उसका जो ये जगह हमारा ओ एच है, मैंने क्या बोला, जहाँ भी हमारा बाउंड होता है वहाँ पे ओ एच जो ग्रुप होता है ना, वही हमारा जाके क्या करेगा, बाउंड होगा। तो अब देखो ध्यान से कि आखिर ये अटैच कैसे होते हैं, तो ये आपको पता लग गया। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे दो बना लिए, ठीक है। तो पहला वाला हमारा ये है। अब यहाँ पे इस वाले फर्स्ट कार्बन पे हमारा नाइट्रोजनस बेस पूरा अटैच हो जाता है, उसको मैंने यहाँ एन भी लिख दिया। और यहाँ पे जो फिफ्थ कार्बन है हमारा ये वाला, इसके साथ हमारा फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है। अब किस तरह होता है वो देखो, यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप का जनरल स्ट्रक्चर क्या होता है, पी यहाँ होता है, डबल बॉन्ड ओ होता है और तीन हमारे पास ओ एच ग्रुप अटैच होते हैं। अब इसके साथ जब हमें बॉन्ड बनाना होता है तो अगर आप स्टार्टिंग के पेंटोज शुगर को देखोगे तो वहां पे क्या होता है, सी एस टू और इधर ओ एच होता है। तो जब ये बॉन्ड बनाते हैं, किस तरह बनाते हैं, ये आपस में इस तरह अटैच होते हैं और इससे क्या हो जाता है, माइनस एस टू हो जाता है, एस टू बाहर निकल जाता है, ये ओ क्या करेगा हमारा इस डायरेक्टली सी एस टू के साथ अटैच हो जाता है। इस तरह इसने यहाँ पे क्या है पूरा बॉन्ड बनाया हुआ है ये वाला। अब हमें नीचे बॉन्ड बनाना है, अगर ये नहीं समझे होगे तो अभी समझ जाओगे। अब नीचे क्या होता है कि हमारे जो फॉस्फेट ग्रुप है ना, इसमें तीन ओ एच प्रेजेंट होते हैं, दो तीन। अब नीचे वाले के साथ क्या है कि एक तो हमारा इसके साथ अटैच है, क्योंकि भाई ये क्या है कंप्लीट है हमारे, ये ये सब कंप्लीट बने हुए हैं तो ये अटैच है। तो अब ये जो फॉस्फेट ग्रुप है इसके साथ हमारे क्या होंगे, दो ऑक्सी ओ एच ग्रुप हमारे अभी भी खाली है, एक यहाँ खाली है, एक यहाँ खाली है। मैंने बस इसको रोटेट कर दिया, जो डबल बॉन्ड ओ था जो पहले ऊपर था, बस मैंने इसको नीचे कर दिया। अब मैंने क्या बोला कि जब एक बार हमारे ये यहाँ फिफ्थ कार्बन पे कम अटैच हो जाता है ना, उसके बाद अब जब इसको बाउंड करना होगा तो जो थर्ड कार्बन हमारा है इसके साथ क्या करेंगे, ये यहाँ पे बाउंड करेंगे, यानी कि इस तरह यहाँ पे बाइंड करेंगे। और जब ये ऐसे करेंगे तो यहाँ पे फिर से वही होगा, माइनस एच टू हो जाएगा। और अब यहाँ पे क्या बॉन्ड बन जाएगा, यहाँ से ये ओ एच चला जाएगा, यहाँ से एक एच चला जाएगा और ये ओ के साथ जो है फिर से इस तरह अटैच हो जाएंगे। तो अब अगर मैं यहाँ पे इसको दिखाऊँ किस तरह बॉन्ड बनेगा, तो ये मैंने यहाँ पे ले ली पेंटोज शुगर, नीचे वाले ये ले ली मैंने, और जब यहाँ से हमारा ये गया है, एक पूरा जुड़ा हुआ है, पी जुड़ा हुआ है, और अब इस पी के साथ क्या होगा, ये ओ लग जाएगा इधर और ये भी हमारा इस तरह यहाँ पे अटैच हो जाएगा। और यहाँ पे जो हमारा डबल बॉन्ड नीचे ओ बचा है और एक ओ एच यहाँ पे बचा हुआ है। तो अब चाहें तो हम इसके साथ एक और कोई सा ग्रुप जोड़ सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे दो ही इस तरह जुड़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, ऊपर जब जा रहे होंगे तो ये पाँचवा कार्बन इधर होगा हमारा, और इस पाँचवें कार्बन के साथ फिर से हमारा क्या होगा, एक फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा होगा, और इस फॉस्फेट के साथ अगेन हमारा जो नेक्स्ट वाला सेकेंड है, थर्ड हमारा जो आएगा वो जुड़ा होगा। तो इस तरह क्या होता है, ये फॉस्फेट ग्रुप हमारा सबके बीच की एक कॉमन चेन बनता है और ये फॉस्फेट ग्रुप हमारा इन सबको जोड़ते चला जाता है, आगे जोड़ते चला जाता है, और इसीलिए इसका पूरा नाम क्या बनता है, फॉस्फोडाइस्टरेज बॉन्ड। यानी कि जो ईस्टर बॉन्ड है वो हमारे फॉस्फेट और इनके बीच में यहाँ बन रहा है, और फॉस्फो क्योंकि ये पूरा फॉस्फेट ग्रुप के थ्रू सारे अटैच हो रहे हैं। तो इस तरह ये जो हमारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं ये हमारे क्या करते हैं, आपस में इस तरह जो है अटैच होते रहते हैं। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। तो अब हमारा जो Nucleic एसिड है यानी कि DNA RNA वो कैसे बनते हैं, जब हमारे ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड्स जो इस तरह बने हुए हैं वो आपस में फॉस्फेट ग्रुप की मदद से क्या होते हैं, आपस में इस तरह जुड़ते चले जाते हैं, जुड़ते चले जाते हैं, और इस तरह पूरा का पूरा हमारे क्या है स्ट्रैंड तैयार कर देते हैं। यानी कि ये आपको दिख रही होगी, ये थोड़ा मतलब घुमावदार है, लेकिन अगर इसको सीधा बना के देखोगे तो इस तरह आपको ये बने हुए दिखते हैं, ठीक है। इसके अलावा अब ये जो बने हैं ना, इसको हम क्या बोलते हैं, शुगर फॉस्फेट बैकबोन बोल बैकबोन बोलते हैं। क्यों बोलते हैं शुगर, क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये पेंटोज शुगर पूरी लगी हुई है। फॉस्फेट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये फॉस्फेट ग्रुप के थ्रू क्या है, ये आपस में अटैच है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, शुगर फॉस्फेट। और बैकबोन क्यों है, क्योंकि ये एक तरह से अब रीढ़ की हड्डी की तरह काम करेगा पूरे DNA में, ये सबसे स्ट्रांग वाला पार्ट होगा। अब इसी के जैसा हमारा क्या है, इधर भी बनता है, लेकिन ये क्या बनता है, एंटी पैरेलल, यानी कि सीधा तो है लेकिन एंटी पैरेलल है। अब इसका मतलब क्या होता है, तो एंटी पैरेलल में हमारे दो डायरेक्शन आते हैं, एक आता है five prime to third prime और एक आता है three prime to five prime. अब ये क्या चीज़ है भाई, फाइव प्राइम थ्री प्राइम, ये तो आप लोग को समझ नहीं आ रहा। तो इसका सिंपल ये मतलब है कि अगर आप, मैं मान लो ये वाला जो ग्रीन कलर है ये हमारी है फाइव प्राइम, यहाँ से शुरू हो रही है DNA हमारी, और थ्री प्राइम पे जाके यहाँ पे एंड हो रही है। इधर वाली लूँ तो ये थ्री प्राइम से शुरू हो रही है और फाइव प्राइम पे जाके एंड हो रही है। अब इसका मतलब क्या होता है, तो जैसे आपको यहाँ पे ये स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, तो इसमें जो फिफ्थ वाला कार्बन था, ये वाला, इस पे जाके हमारा फॉस्फेट ग्रुप अटैच था। कहाँ पे था? One two three four fifth, fifth carbon पे जाके हमारे फॉस्फेट ग्रुप अटैच था, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए यहाँ चलता रहा था, फिर यहाँ फिफ्थ पोजीशन पे अटैच था, फिर यहाँ फिफ्थ पे अटैच था, फिर यहाँ फिफ्थ पे अटैच था, तो इसलिए ये फिफ्थ पे जाता जा रहा था। और इसका जो लास्ट वाला हमारा ये पूरा जो स्ट्रक्चर होगा, इसमें हमारा ऊपर यहाँ फॉस्फेट होगा, लेकिन इस फॉस्फेट के साथ कोई और अटैच नहीं होगा, क्योंकि भाई कहीं ना कहीं जाके तो हमारी ये मतलब जो स्ट्रैंड बन रहा है वो रुकेगा ना। तो उस पोजीशन पे आप जाके देखोगे तो आखिरी वाला हमारा राइबोस शुगर है पेंटोज, उसके ये थर्ड पोजीशन पे जाके हमारा फॉस्फेट क्या है यहाँ पे अटैच है। क्योंकि भाई मैंने क्या बोला, जब अटैच होते हैं हमारे तो ऊपर वाले का हमारा थर्ड वाला आता है और नीचे वाले का हमारा फिफ्थ आता है, तो इस तरह थर्ड फिफ्थ पे हमारे अटैच होते हैं। तो ये शुरुआत हमारी कहाँ से हुई थी, फिफ्थ कार्बन से अटैच थे और खत्म कहाँ हो रहा है, थर्ड कार्बन पर अटैच थे। तो इसीलिए इसको स्टार्टिंग को हम क्या बोलते हैं, फाइव प्राइम, और यहाँ आखिरी वाले को हम बोलते हैं थर्ड प्राइम, क्योंकि फाइव प्राइम से हमारा ये शुरू हो रहा है और थर्ड प्राइम पे खत्म हो रहा है। अब इसको जो हमारे ये स्ट्रैंड होते हैं ना, ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं। एंटी पैरेलल का मतलब क्या है, अब जो इसके साथ वाली है वो हमारी अगर गौर करोगे तो वो यहाँ से शुरू हो रही है और यहाँ पे वो थर्ड वाला, यानी कि ये जुड़ा ग्रुप, तो one two three four five, तो ये थर्ड कार्बन से हमारा फॉस्फेट ग्रुप अटैच है और चलता जा रहा है। और जब ये एंड होगा तो वन टू थ्री फोर और फाइव, पांचवें कार्बन पे जाके हमारा खत्म होता है। तो सिंपल क्या है कि ये आपको दिख रही होगी, इसी को बस आप यहाँ पे अगर मैं नोटबुक को पूरा घुमा देता हूँ तो अब आपको जो है ये वाले सीधे दिख रहे होंगे, यानी कि ये जो हमारा स्ट्रक्चर था ये पूरा सीधा दिख रहा होगा। फिफ्थ पोजीशन पे यहाँ से अटैच है, थ्री पे यहाँ से, फिफ्थ पे यहाँ से, थ्री से यहाँ से, फिफ्थ यहाँ पे, थ्री यहाँ से, तो इस तरह ये हमारे अटैच होते जा रहे हैं, ठीक है। तो यही हमारा होता है, इसीलिए ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं। यानी कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये वाला अगर हमारा इस तरह चल रहा होगा, हमारा डायरेक्शन इस तरफ चल रहा होगा, तो ये वाली हमारी क्या है इस तरफ चल रही होगी, इसका डायरेक्शन इस तरफ होगा। तो ये एंटी पैरेलल एक दूसरे के हो जाते हैं। अब ये एंटी पैरेलल होने के पीछे भी एक रीज़न होता है हमारा यहाँ पे। बाकी अगर किसी को एक डाउट और रह गया हो जो मैं बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे अगर लोग बोलेंगे सर ये वाला यहाँ से है तो यहाँ से इसको पाँच गिन रहे हैं, लेकिन ये इधर से इसको तीन क्यों गिन रहे हैं, इसको वन टू थ्री फोर क्यों नहीं गिन रहे? इसलिए क्योंकि देखो यहाँ से हमारा क्या है सी एच टू ग्रुप इधर है, अगर आप इधर जूम करके देखोगे यहाँ सी एच टू ग्रुप है, तो ये कार्बन हमारा पांचवा है। तो जब इससे हमारा फॉस्फेट ग्रुप जुड़ता है तो हम क्या करेंगे, जो हमारा ये बाकी का बन रहा है हम इधर ये फिफ्थ जो है काउंट कर रहे हैं, ठीक है। इधर हम क्या करेंगे ये फिफ्थ काउंट करेंगे, लेकिन जो इधर वाला है ऊपर वाला, यहाँ पे देखो इधर क्या है, जब हमारा ये जुड़ेगा तो यहाँ सिर्फ ओ एच ग्रुप है, यहाँ कोई कार्बन वाला ग्रुप नहीं है। तो ये जो हमारा बॉन्ड बनेगा वो ये तो डिलीट हो चुका है, ये डिलीट हो चुका है, ये वो डायरेक्ट हमारा जो है यहाँ पे जाके जुड़ा, कहाँ पे जुड़ रहा है, इस जगह जाके जुड़ रहा है। तो इसीलिए इसको जो है थर्ड कार्बन पे हम मानते हैं। तो इसीलिए ये फाइव और थर्ड प्राइम का चक्कर क्या होता है ये आपको अच्छे से जो है समझ आ गया होगा। अब जो मैंने बोला कि ये एंटी पैरेलल एक्चुअल में क्या होती है, इसके पीछे रीजन होता है यहाँ पे नाइट्रोजनस बेस का। अब जैसे आपने ये तो देख लिया कि फॉस्फेट ग्रुप हमारा इस तरह मतलब अटैच होता है और ये आपस में इस तरह पूरा बनता है, लेकिन यहाँ ये जो हमारे नाइट्रोजनस बेस होते हैं ना, अब ये हमारे चार तरीके के मेन होते हैं डीएनए के अंदर, हमारा एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमिन। अब इनकी शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, ए टी सी और जी।
ये भी आपस में क्या होते हैं, डबल बॉन्ड के थ्रू और ट्रिपल बॉन्ड के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। यानी कि यहाँ पे जो एडेनिन है हमारा, यहाँ पे प्यूरिन्स का, जो हमारा ये एडेनिन है प्यूरिन्स का, और ये एडेनिन हमारा किसके, थायमीन, जो हमारा थायमीन यहाँ पे पिरिमिडिन्स का होता है उसके साथ डबल बॉन्ड के साथ कनेक्ट होता है। और इधर जो हमारा ग्वानिन है, ये भी हमारा मतलब प्यूरिन्स का, वो हमारा क्या करेगा, साइटोसिन के साथ ट्रिपल बॉन्ड के साथ कनेक्ट होता है। किसके साथ, ट्रिपल बॉन्ड के साथ कनेक्ट होता है यहाँ पे। तो ये इस तरह बेस पेयर, जो हमारे नाइट्रोजनस के बेस पेयर्स होते हैं ना, ये आपस में कनेक्ट होते हैं। तो अब अगर यहाँ पे देखोगे तो देख सकते हो यहाँ पे ये बीच का जो इनका स्ट्रैंड होता है वो हमारा एडेनिन थायमिन के साथ डबल बॉन्ड के साथ कनेक्ट है, फिर पलट के थायमिन एडेनिन के साथ कनेक्ट है, फिर एडेनिन थायमिन के साथ, थायमिन एडेनिन के साथ। और इधर अगर देखोगे तो जो हमारा ग्वानिसिन है वो हमारा साइटोसिन सी के साथ ट्रिपल बॉन्ड से कनेक्ट है, फिर जी सी के साथ है, और इधर सी जी के साथ है, और इधर जी सी के साथ है। तो इस तरह ये पलट के हो सकते हैं। अब क्वेश्चन जो मैंने बताया कि एंटी पैरेलल के होते हैं। अब मान लो कि ये हमारे सीधे लाइन में चल रहे होते, कोई दिक्कत नहीं है, एंटी पैरेलल नहीं होते, सीधे चल रहे होते। तो अगर सीधे चल रहे होते तो भाई बहुत चांस ऐसा होता कि यहाँ पर जो ये हमारे सामने आ रहे हैं कि हमारा एडेनिन के सामने एडेनिन आ जाता, थायमिन के सामने थायमिन आ जाता। और अगर ऐसा हो जाता तो भाई यहाँ पे बताया कि इनके बीच में ये डबल और ट्रिपल बॉन्ड बन ही नहीं पाता, क्योंकि ये बॉन्ड पेयरिंग कहाँ से होती है, हमारे एडेनिन की होती है थायमिन के साथ और ग्वानिन की होती है साइटोसिन के साथ। तो ये पेयरिंग हमारी अच्छे से हो पाए और ये एक दूसरे को मजबूत पकड़ पाए, इसीलिए यहाँ पर क्या होता है कि ये एंटी पैरेलल में चलते हैं, जिससे हमारा एडेनिन थायमिन के साथ बना सके और थायमिन एडेनिन के साथ बना सके। क्योंकि भाई इधर से गए, मान लो थायमिन एडेनिन ग्वानिन ये चल रहा है, अब इसी को वहीं से शुरुआत करेंगे तो यहाँ से थायमिन ग्वानिन एडेनिन ये ऐसा चल रहा है। तो इस वजह से क्या होता है कि ये एक दूसरे के सामने मतलब अच्छे वाले बॉन्ड आते हैं जो हमको चाहिए, एडेनिन थायमिन के आगे, थायमिन एडेनिन के आगे, फिर ग्वानिन थायमिन, ग्वानिन हमारा साइटोसिन और साइटोसिन ग्वानिन। तो इस तरह हमारे चलते रहते हैं और ये आपस में कनेक्ट होते रहते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या समझ आ रहा है कि डीएनए के अंदर हमारा एक तो ये इस तरह फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की तरह कनेक्ट होते हैं, और दूसरा ये जो आपस में कनेक्ट होते हैं ना एडेनिन थायमिन, ये, ये हमारे हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू जो है आपस में कनेक्ट होते हैं, और ये हमारे नाइट्रोजनस बेस कनेक्ट होते हैं। और जब ये सारे आपस में कनेक्ट हो जाते हैं तब जाके हमारा एक कंप्लीट स्ट्रक्चर बनता है, और इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, डीएनए का स्ट्रक्चर। और ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ये हमारा बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। स्टेबल क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कि डबल हमारा ए टी के साथ सी के साथ मतलब एकदम बाउंड होता है, और ये आपस में मतलब पूरे के पूरे जो स्ट्रैंड है ना ये आपस में बहुत ही अच्छे से अटैच हो जाते हैं। तो इसीलिए ये हमारा क्या होता है, पूरा का पूरा एक स्टेबल का मतलब स्टेबल स्ट्रक्चर होता है। तो डीएनए के बारे में आपको क्या समझ आया कि डीएनए मतलब पहले आप ये पूरा इंट्रो देख रहे हैं, न्यूक्लिक एसिड सबका बाईपॉलीमर होते हैं। फिर डीएनए हमारा होता है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, और इसमें मेनली डीऑक्सी राइबो शुगर होती है, डबल स्ट्रैंड के साथ होती है, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट की बैकबोन होती है। ये क्यों होती है, शुगर मतलब पेंटो शुगर, फॉस्फेट मतलब ग्रुप, और बैकबोन रीढ़ की हड्डी हो गई इसलिए। उसके बाद ये नाइट्रोजनस बेस इसमें चार पाए जाते हैं, एडेनिन ग्वानिन जो प्यूरिन्स के होते हैं, साइटोसिन थायमिन जो हमारे पिरिमिडिन्स के होते हैं, और फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है। ये इनके स्ट्रक्चर हो गए जो आपको दिख रहे होंगे, और ये आपस में अटैच कहाँ होते हैं, यहाँ से यहाँ अटैच होता है और ये जो नाइट्रोजनस बेस है वो हमारा इसके यहाँ पे अटैच होता है। तो जो हमारा मेन है राइबोस शुगर है, ये सबको कनेक्ट करती है। तो फर्स्ट पोजीशन पे ये नाइट्रोजन को कनेक्ट करेगी फर्स्ट कार्बन के साथ, और फिफ्थ कार्बन पे ये क्या करेगी, फॉस्फेट ग्रुप को कनेक्ट करती है और कनेक्ट करके ये इस तरह का बनाती है। अब ये हमारे अलग अलग हो सकते हैं, यानी कि ये जो पूरा हमारा न्यूक्लियोटाइड्स है इसमें किसी में एडेनिन जुड़ा है, किसी में साइटोसिन जुड़ा है, किसी में थायमिन जुड़ा है, किसी में यूरेसिल के से अलग अलग जुड़े होते हैं। और जब ये अलग जुड़े होते हैं तब ये इस तरह हमारे पूरे स्ट्रक्चर को फॉर्म करेंगे, यानी कि आपस में फॉस्फेट ग्रुप से बाउंड करने के बावजूद ये तो करते ही हैं, लेकिन इसके अलावा ये आपस में डबल और ट्रिपल बॉन्ड के साथ भी जुड़े होते हैं, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा। और कौन कौन से बेस पेयर होते हैं, ये सब क्वेश्चंस आपके आते हैं एमसीक्यू में, जूनियर में, हर तरफ आते हैं। एडेनिन थायमिन के साथ होता है, ग्वानिन साइटोसिन के साथ होता है। ये पूरे इसके बेस पेयर्स होते हैं। और एंटी पैरेलल का मतलब क्या है, फाइव प्राइम से थ्री, फाइव क्योंकि यहाँ फाइव पे कनेक्ट है और थ्री पे जाके खत्म हो जाता है यहाँ पे, और थ्री से फाइव यहाँ पे थ्री से मतलब यहाँ पे थ्री से कनेक्ट है ये वाला, और फाइव पे जाके खत्म हो जाता है। और एंटी पैरेलल ये सीधा है, अब इसके पलट के, यानी कि हमने ये मान लो एंटी पैरेलल का मतलब ऐसे मान लो ये पेन है और ये, अगर ये बिल्कुल ऐसे हैं तो ये हमारे क्या है, पैरेलल है। लेकिन अगर मैं क्या करूँ, इस पेन को पलटा के ऐसे रख दूँ, यानी कि मैंने क्या किया ऐसे ये है ये है, और अगर इसके ऐसे रखोगे तो पैरेलल है, मैंने क्या किया इसको पलट के रख दिया, तो पैरेलल तो है यानी कि एक दूसरे सीध में, लेकिन एंटी है यानी कि अपोजिट है, ये डायरेक्शन इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है, और इस तरह ये हमारे चल रहे हैं, तो ये एंटी डायरेक्शन में हमारे चलते हैं, इसका कैप इधर है, इसका कैप इधर है, तो एंटी पैरेलल आप यहाँ पे समझ गए होंगे। और क्या होता है सारी बातें आपको समझ आ गई होंगी। तो अब हम जो है DNA के फंक्शंस के बारे में अगर बात करें तो जेनेटिक DNA का मेन काम क्या होता है, ये अपने अंदर जेनेटिक मटेरियल को कंटेन करके रखता है, जो भी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे आंख का कलर हो गया, स्किन का कलर हो गया, हाइट, इंटेलिजेंस हो गई, और ये सब अपने बेस के पेयर में, यानी कि ये जो बेस पेयर आपस में बनते हैं ना इस तरह, ये क्या करते हैं, यही एक्चुअल में जो इन्फॉर्मेशन है उसको अपने अंदर कंटेन करके रखते हैं, जो नाइट्रोजनस के बेस पेयर होते हैं। इसके अलावा ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कंटेन करते हैं और इसको ट्रांसफर करेगा जब पेरेंट से डॉटर सेल यानी कि सेल डिवीजन वगैरह होगा, तब इस इन्फॉर्मेशन को आगे मतलब ट्रांसफर कर देता है, बच्चे में ट्रांसफर कर देता है। फिर रेप्लिकेशन में क्या होता है, यहाँ पे DNA क्या रेप्लिकेट करता है अपने आप को, और ये सेल डिवीजन के टाइम पे मतलब काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि रेप्लिकेट होगा तभी हमारा नया जो न्यूक्लियस बनेगा, नया सेल बनेगा, उसमें ये ट्रांसफर हो पाएगा। Transcription क्या है, अब जो DNA है वो हमारा rna की synthesis में हेल्प करता है, और Translation क्या है कि यही DNA हमारा क्या करेगा, rna synthesis कराएगा, और ये rna then क्या करेगा, प्रोटीन बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है। तो ये पूरा इस तरह से हमारा बनता है। तो अब आपको जो है rna के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। अब देखो जो rna का है ना, बहुत सारा कॉमन हमारा DNA से मिलता जुलता है, यानी कि आपको जो उसमें बातें मैंने बताई, किस तरह बॉन्ड अटैच होता है, किस तरह ग्रुप बनते हैं, ये सब बातें आपको अच्छे से पता होगी। बस rna में क्या होता है कि एक इसमें जो शुगर है हमारी वो राइबोज वाली पाई जाती है, इसलिए इसको राइबो Nucleic एसिड पाए कहते हैं, और ये सिंगल स्ट्रैंड होता है। अब कैसे होता है, तो जैसे आपको दिख रहा होगा उसमें ये डबल थे, यानी कि उधर से भी एक आ रही थी, यहाँ पे दिख रही होगी, ये हमारी डबल है, लेकिन ये हमारी क्या है सिंगल स्ट्रैंड वाली शुगर होती है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद इसमें नाइट्रोजनस बेस के बारे में बात करें तो ऊपर जो प्यूरिन्स के हैं वो तो हमारे एडेनिन और ग्वानिन होते हैं, लेकिन जो हमारे पिरिमिडिन्स हैं वहाँ पे थाइमिन की जगह हमारा यूरेसिल आया जाता है, और वहाँ पे होते हैं साइटोसिन और यूरेसिल, यानी कि वहाँ पे हमारा थाइ, थाइमिन था जो हमारा DNA था, और rna में हमारा यूरेसिल आ जाता है। बाकी हमारा फॉस्फेट ग्रुप में प्रेजेंट ही होता है। तो ये जनरल इसकी बातें हो गई। अब कुछ और इंपॉर्टेंट बातें करें तो rna हमारे सेल के अंदर DNA से 10 गुना ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि rna का हमारे ज़्यादा काम होता है DNA की अपेक्षा। और एक और बात है कि DNA से हमारे rna भी बनता है, तो इसीलिए rna हमारा थोड़ा ज़्यादा मात्रा में हो जाता है। इसके बाद जो डी rna है वो हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। पहला हमारा होता है आर rna। तो आर rna का मतलब होता है राइबोसोमल rna, और ये हमारा मोस्ट अबंडेंट rna होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा मात्रा में यही पाया जाता है। अब ये मेनली क्या करता है, ये protein synthesis में मतलब पार्टिसिपेट करेगा, यानी कि protein synthesis बनाने में मेन यही वाला जो rna है वो हमारा यहाँ पे काम आता है, ठीक है। कैसे बनता है वो सब आगे प्रोसेस में पढ़ लेंगे। टी rna हमारा होता है ट्रांसफर rna, और ये मेनली क्या करेगा, जब protein synthesis हम करते हैं तो आपको पता है कि प्रोटीन्स हमारे अमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं, तो अमीनो एसिड्स को हमारा यही लेकर आता है, यानी कि अमीनो एसिड को ट्रांसफर rna क्या करता है, ट्रांसफर करता है राइबोसोम के पास। और राइबोसोम अगर आपने पढ़ा होगा, राइबोसोम इज द मतलब, uh, synthesis of protein synthesis. Protein synthesis हमारे राइबोसोम के अंदर होती है, तो ये राइबोसोम के पास अमीनो एसिड पहुंचाएगा और अमीनो एसिड क्या करेगा, देन प्रोटीन बनाता है। एमआरएनए के बारे में बात करें तो मैसेंजर rna है, ये हमारा सबसे कम होता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है इस एमआरएनए का कि ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कैरी करता है, यानी कि जो हमारा DNA है ना, तो DNA सबसे पहले क्या करता है, rna को ही बनाता है, एमआरएनए को, और ये एमआरएनए देन हमारा क्या चलता है, सेल्स के अंदर चला जाता है, और इसी के अंदर सारे के सारे हमारे क्या होते हैं, इन्फॉर्मेशन होती है, और यही एमआरएनए हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है प्रोटीन की synthesis के लिए। तो इसके बारे में आगे जब हम protein synthesis के बारे में बात करेंगे तब आपको और अच्छे से जो है एमआरएनए के बारे में पता चल जाएगा। फिर S N R A, M I ये सब है, ये हमारे rna स्प्लाइसिंग में ये आपको आगे पता चलेगा क्या होता है एस एन आर ए और M I micro R N A और ये स्मॉल इंटरफेरिंग rna, ये हमारे जीन रेगुलेशन में काम करते हैं। ये सब बातें आपको आगे भी पता चलेंगी। अब इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो ये राइबोस शुगर आपको दिख रही होगी, और इसमें क्या है, यहाँ पे ओ एच ग्रुप हमारा लगा होता है जो उसमें नहीं लगा होता। इसमें नाइट्रोजनस बेस हमारे चार होते हैं, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, यूरेसिल। तो यहाँ पे जो है आप तीनों के स्ट्रक्चर पहले पढ़ चुके थे, थायमिन का भी, अब यहाँ पे यूरेसिल का हमारा स्ट्रक्चर इस तरह आपको देखने को मिल जाता है जो आपने DNA के पार्ट में नहीं देखा था। अब इसका अगर कंप्लीट स्ट्रक्चर देखें तो ये हमारा फॉस्फेट ग्रुप है, इसको भी आप पहले देख चुके थे, जो अलग थे वही मैंने सिर्फ यहाँ बनाए हैं, बाकी आप सारा पार्ट जो है DNA वाले पार्ट से देख सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि DNA का ना हो, फॉस्फेट का आप देख चुके थे, इसका अलग था यहाँ पे तो वो मैंने बना दिया। ये सारे बेस पेयर आप देख चुके थे, बस इसमें हमारा यूरेसिल वाला पार्ट नहीं था तो यूरेसिल का मैंने यहाँ पे बना दिया है। अब इनको हम कनेक्ट करेंगे तो वही यहाँ पे हमारा ये कनेक्ट हो जाएगा फॉस्फेट ग्रुप, और फर्स्ट कार्बन के साथ हमारी यूरेसिल जो हमारा पिरिमिडिन होगा वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह ये पूरा बनेगा। ये हमारा ईस्टर बॉन्ड होता है, ये हमारा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है, और ये आपस में किस तरह कनेक्ट होते हैं, ये हमारे कनेक्ट होते हैं फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा। ये मैंने आपको सब बता ही दिया था। बाकी इसमें अलग क्या होता है कि ये हमारा एक सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, यानी कि यहाँ पे दिख रहा होगा ये सिर्फ इसमें एक स्ट्रैंड पाई जाती है, और इसकी वजह से इसका जो थ्री डी स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बनता है। लेकिन इसमें क्या होता है, इंट्रामोलिकुलर बेस पेयरिंग होती है। यानी कि वहाँ पर इंटरमोलिकुलर हो रही थी, वहाँ पे जो थे हमारे, जैसे यहाँ दिख रही होगी, ये इस वाले स्ट्रैंड का जी और इस वाले स्ट्रैंड का सी, ये आपस में बाइंड कर रहे थे, यानी कि इस तरह दोनों का चल रहा था। लेकिन यहाँ तो हमारा स्ट्रैंड ही एक है, ये है, तो यहाँ पर ये आपस में किस तरह बाउंड करेंगे, तो यहाँ पर होती है हमारे इंट्रामोलिकुलर बेस पेयरिंग, यानी कि यहाँ भी ऐसा नहीं कि यहाँ पर ये पेयर नहीं बनते, यहाँ पे बनेगा, लेकिन यहाँ पेयर में क्या बदल जाता है कि यहाँ पे थायमीन नहीं है और थायमिडीन की जगह हमारा जो एडोनिसिन है वो हमारा यूरेसिल के साथ बाइंड करेगा और यूरेसिल हमारा एडेनिन के साथ डबल बॉन्ड से, और यहाँ बाकी हमारा सेम है, ग्वानिन हमारा साइटोसिन के साथ, साइटोसिन हमारा ग्वानिन के साथ। तो इस तरह ये हमारे यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड और यहाँ डबल बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है। अब ये आपस में बेस पेयरिंग कैसे करेंगे, तो जैसे यहाँ पे है तो जो एडेनिन यूरेसिल है ये हमारे इस तरह, अब इसका स्ट्रक्चर अगर होगा तो मैं आपको यहाँ पे शो कर दूंगा। तो बस एक आइडिया ले लो कि इस तरह जैसे एडेनिन यहाँ जाके इसके साथ हो जाएगा, ये उसके साथ जाके इस तरह हमारी ये इंट्रामोलिकुलर मतलब बेस पेयरिंग हो जाती है और होती ज़रूर है। तो इस तरह हमारा होता रहेगा और ये होगा। अब देखो यहाँ सिंपल सी बात है कि हमारी सिंगल स्ट्रैंड है और इंट्रामोलिकुलर बेस पेयरिंग हो रही है, तो इस वजह से जो rna है वो हमारा लेस स्टेबल होता है dna की अपेक्षा, यानी कि dna हमारा ज़्यादा स्टेबल होता है, ये हमारा कम स्टेबल होता है। तो ये इसका स्ट्रक्चर आप इस तरह बना सकते हो। ये हमारे नाइट्रोजन बेस पेयर है और इनमें आपस में इस तरह करके ये हमारी इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल मतलब बेस पेयरिंग मिलती है और ये पूरा हमारा rna इस तरह आपको देखने को मिलता है। बाकी ये जो आपको दिख रही होगी ये हमारी शुगर फॉस्फेट की बैकबोन होती है, ये हमारी इसमें भी सेम ही बनी होती है क्योंकि ये हमारे शुगर है, ये हमारे फॉस्फेट है, तो शुगर फॉस्फेट की बैकबोन आपको यहाँ दिख जाती है। तो ये था हमारा पूरा स्ट्रक्चर rna का, ज़्यादा इसमें कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, dna की अपेक्षा नॉर्मल सा होता है, ठीक है। तो मिला के कर सकते हो। बाकी फंक्शंस के बारे में बात करें तो rna का सबसे ज़्यादा मेजर मोस्ट फंक्शन होता है कि ये protein synthesis में हेल्प करेगा, यानी कि rna पहली बात है कि ये मतलब dna से बनता है और इसके बाद ये जो इसमें mRNA बनेगा ये हमारा राइबोसोम में आके Transcription मतलब वो करता है। ये सब मैं आपको आगे बता दूंगा यार डिटेल्स में, अभी बस इतना समझ लो कि protein synthesis में हेल्प करता है, कैसे करेगा वो आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। इसके बाद जीन रेगुलेशन में कराता है, तो इसमें भी वही है कि हमारे दो तरह होते हैं, वो भी आपको आगे पता चल जाएगा। बाकी इसके जो mRNA है, tRNA है, rRNA है, ये मेनली क्या करेगा, mRNA हमारा जो Genetic इन्फॉर्मेशन है उसको न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्मा में ट्रांसफर करेगा। यानी कि सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि जो भी हमारा ये होता है ये कहाँ पे पाया जाता है, हमारा पाया जाता है Nucleic एसिड में, जो हमारे सेल्स हैं। तो जैसे मान लो ये हमारा सेल्स था तो सेल के न्यूक्लियस में ये पाया जाता है। अब यहाँ पे जो हमारी राइबोसोम तो हमारे भाई न्यूक्लियस से बाहर होते हैं और जब protein synthesis होनी है तो वो राइबोसोम के अंदर होती है। तो यहाँ पे जो dna है वो क्या करेगा, rna बनाता है, dna ही rna बनाता है, ये आपको अभी पता चल जाएगा। और जो rna है वो क्या करेगा, वो इस न्यूक्लियस से बाहर आएगा और बाहर आके उस इन्फॉर्मेशन को राइबोसोम के पास पहुंचाएगा और then ribosome क्या करेगा, उस इन्फॉर्मेशन का यूज करके प्रोटीन बनाएगा। तो इस तरह चलता है, यानी कि dna ने rna को बनाया, rna न्यूक्लियस से बाहर आया, बाहर आके उसने राइबोसोम को वो सारी Genetic इन्फॉर्मेशन दी जिसके द्वारा हमारी protein सिंथेसाइज हो सके। यानी कि प्रोटीन के बारे में अब तक आप ये पढ़ते आ रहे थे कि प्रोटीन हमारा जो है सिर्फ अमीनो एसिड से बनता है, लेकिन नहीं, वो हमारा rna की मदद से भी बनता है। कैसे वो आपको अभी पता चलेगा। tRNA क्या करता है, अमीनो एसिड्स को पहुंचाता है राइबोसोम के पास, क्योंकि अमीनो एसिड से मिलकर हमारा राइबोसोम प्रोटीन बनेगा, तो अमीनो एसिड से राइबोसोम के पास पहुंच गया। और rna हमारा क्या करेगा, ये हमारा राइबोसोम में फॉर्मेशन करवाता है। सब ये सब बातें आपको अभी पता चल जाएगी।
बाकी अब हम बात करें डेफिनेशन, तो दोनों की डेफिनेशन स्टार्टिंग में मैंने इसलिए नहीं दी क्योंकि आप अभी समझ नहीं पाते, तो अब यहाँ पर अगर आप गौर करोगे तो आपको अच्छे से जो है सारी कहानी समझ आ जाएगी। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड DNA हमारा होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड ये हमारा एक डबल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल्स होता है, इसमें दो इस तरह के स्ट्रैंड होते हैं और ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है। बाकी ये न्यू सेल के पास उसको ट्रांसफर कर सके सेल डिवीजन के टाइम पे। इसके अलावा इसमें डीऑक्सीराइबोस शुगर पाई जाती है, फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है और नाइट्रोजनस बेस में ए डबल बॉन्ड टी और सी ट्रिपल बॉन्ड जी पाया जाता है। और ये RNA synthesis के लिए भी टेम्पलेट की तरह काम आता है, यानी कि ये RNA बनाएगा। RNA के बारे में बात करें तो ये राइबोन्यूक्लिक एसिड है, ये एक सिंगल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल्स होता है और ये DNA से सिंथेसाइज किया जाता है। बाकी इसका मेजर रोल प्ले होता है synthesis ऑफ प्रोटीन बनाने के लिए और जीन एक्सप्रेशन रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। बाकी इसके बाद बात करें तो काफ़ी बायोलॉजिकल रिएक्शन में भी होता है। इसके अलावा ये कंटेन करता है राइबोस शुगर को, फॉस्फेट ग्रुप को और नाइट्रोजनस बेस को, ए डबल बॉन्ड यू और सी डबल बॉन्ड जी। इसमें यू है हमारा और इधर हमारा टी है, तो ये हमारा चेंज होता है DNA और RNA में। बाकी यहाँ पर जो थायमीन है वो रिप्लेस हो जाता है यूरेसिल की जगह। तो ये दोनों की डेफिनेशन आप अच्छे से जो है स्टार्टिंग में ही लिख सकते हो, यहाँ मैंने समझाने के लिए आपको लास्ट में दी क्योंकि अब आपको इसका एक एक जो जो इसमें एक एक चीज़ लिखी है वो आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो अब अगर बात करें DNA replication के बारे में, तो देखो ये आपको बताया कि DNA हमारा क्या होता है, डबल स्ट्रैंड मॉलिक्यूल्स होता है। तो DNA replication, replication का मतलब होता है कॉपी करना, यानी कि एक से दो चीजें कर देना फटाक से, तो यही होता है हमारा replication. तो क्या होगा कि it is a process by which a double stranded DNA molecules is copied to produce two identical DNA molecule. यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक DNA से हमारे दो DNA मॉलिक्यूल यहाँ पे बनते जा रहे हैं और उसी को हम यहाँ पे replication या फिर एक तरह से हम इसको DNA synthesis भी बोल सकते हैं, पर replication वाला वर्ड ज़्यादा रेप्ली वो है क्योंकि यहाँ पर रेप्लिकेट हो रहा है, वो कॉपी हो रहा है, ठीक है। तो DNA हमारे एक सेल्फ रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर होता है और ये सेमी कंजर्वेटिव तरीके से होता है जो आपको यहाँ मिल जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है कि मान लो एक हमारे ये पेरेंट्स DNA है और ये पेरेंट्स DNA मिक्सचर में क्या कर रहा है कि ये दो DNA यहाँ पे बना रहा है और ये दो डॉटर DNA है। देन फर्दर क्या होगा, ये वाला हमारा पेरेंट्स हो जाएगा और ये आगे जाके दो DNA बनाएगा, ये आगे जाके दो बनाएगा, देन वो वाले आगे जाके दो बनाएंगे, वो आगे जाके दो बनाएंगे, वो आगे जाके दो, वो आगे दो। तो इस तरह ये प्रोसेस हमारी चलती रहती है और इसी को हम DNA replication बोलते हैं। अब DNA replication हमारी मेनली सेमी कंजर्वेटिव मॉडल से होती है, तो ये हमारा इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ जाता है, इसको अच्छे से देखते हैं। अब देखो अकॉर्डिंग टू दिस, ये जो मॉडल है ना, इसके अकॉर्डिंग कहा गया है कि जो हमारा DNA है वो सबसे पहले सेपरेट हो जाता है दो डबल स्ट्रैंड में, और जब वो सेपरेट हो जाता है तो जो उसका एक स्ट्रैंड है वो काम करता है DNA के लिए एक टेम्पलेट की तरह, और वो दो स्ट्रैंड जो होंगे वो हमारे क्या बनाएंगे, नए DNA बनाते हैं, और जो नया DNA बनेगा उसमें एक ओल्ड स्ट्रैंड होता है, एक न्यू स्ट्रैंड होता है। नहीं समझे, चलो ऐसे समझते हैं। ये मान लो हमारा एक पूरा का पूरा DNA था पूरा, अब ये ब्लैक कलर में आपको दिख रहा होगा। अब ये ये DNA था, ये हमारा सबसे पहले क्या होगा, सेपरेट हो जाएगा दो स्ट्रैंड में। तो यहाँ पे ये ब्लैक कलर आपको दिख रहा होगा, ये वाली, ये हमारी इधर चली गई, और इधर वाला ये ऊपर वाला आपको दिख रहा होगा, ये इधर आ गया। तो इस तरह हमारे क्या हुआ, यहाँ पे दो स्ट्रैंड में ये चला गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब जब ये हमारे दो स्ट्रैंड हो जाते हैं, देन ये डबल स्ट्रैंड क्या करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, इनके साथ जो है बाइंड करना धीरे धीरे शुरू करेंगे, और ये दो स्ट्रैंड क्या करेंगे, यहाँ पे नए एक एक स्ट्रैंड को जोड़ के कंप्लीट यहाँ पे DNA फॉर्म हो जाता है। और इस कंप्लीट बने हुए अगर इसमें देखोगे तो एक तो ये जो स्ट्रैंड है ये तो हमारे पुराने वाले DNA का ना, तो एक स्ट्रैंड हमारा ये होता है जो ब्लैक कलर में ये पेरेंट्स वाला ये ओल्ड होता है, और ये जो न्यू है रेड कलर में आपको दिख रहा होगा ये हमारा न्यू स्ट्रैंड होता है और ये डॉटर का होता है जो हमारा बनता है। तो इस तरह हमारे यहाँ पे क्या हो जाता है, दो स्ट्रैंड यहाँ पे फिर से बन जाते हैं और इसमें दोनों जो हमारे दो बना रहा है इसमें एक इसका चला गया इधर और एक इसका चला गया इधर। तो इस तरह हमारा सेमी कंजर्वेटिव मॉडल चलता है। अब सेमी कंजर्वेटिव, सेमी का मतलब होता है आधा, कंजर्वेशन का मतलब होता है बनना। तो यहाँ पे कंजर्वेशन का मतलब होता है स्टोर रखना, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, आधा जो हमारा पार्ट है एक पूरे नए DNA में वो आधा पार्ट हमारा पुराना है जो ऑलरेडी वाला आ गया और आधा पार्ट हमारा वो यहाँ पे बना है, इसीलिए यहाँ पे सेमी कंजर्वेटिव मॉडल इसको बोलते हैं। और सबसे ज़्यादा यही होता है, इसी को लोग मानते हैं, यही सारा चलता है, ठीक है। तो अब इसको काम करते हैं कि ये आके चलता कैसे है। तो जो DNA replication हमारी हो रही है पूरी की पूरी प्रोसेस, इसमें ढेर सारे स्टेप्स और ढेर सारे एंजाइम्स हमारे यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं। तो अब जो है वैसे इसको तीन स्टेप में बोल सकते हैं, initiation, elongation and termination, but उसके थ्रू समझाना थोड़ा सा टफ पड़ रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, इसको बहुत ही ध्यान से देखने वाले हैं, क्योंकि एक बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। तो अगर आपका थोड़ा बहुत भी ध्यान इधर उधर भटकता है तो ये टॉपिक हो सकता है आपको समझ ना आए। तो अब तक आपने क्या समझा कि हमारा पूरा का पूरा पेरेंट्स DNA था वो यहाँ पे दो बार में यहाँ डिवाइड हो गया और उसके बाद यहाँ पे हमारा जो नया डॉटर सेल का था वो यहाँ पे बनना शुरू हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम यहाँ समझते हैं कि क्या होता है। तो सबसे पहले जो हमारा DNA है वो इनिशिएट करता है ओरिजिन ऑफ रेप, मतलब इनिशिएट होता है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन की साइड से। अब मैं डायरेक्टली आपको यहाँ पूरा DNA दिखाता हूँ, ठीक है। चलो यहाँ से समझते हैं। तो अब जैसे ही हमारा DNA replication की शुरुआत होनी होगी तो सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे एक जगह ढूंढी जाती है। जगह मतलब जहाँ से काम को जो है शुरुआत किया जा सके। तो जैसे यहाँ है, अब इसको इस तरह समझो कि मान लो आपको एक मैदान है, ये पूरा कोई फील्ड है और यहाँ पे बहुत सारी गंदगी है, आपको यहाँ पे झाड़ू लगानी है। अब जब आपको झाड़ू लगानी होगी ना तो आप पहले ये देखोगे कि मैं कहाँ से झाड़ू लगाना शुरू करूँ। इसके पीछे रीज़न है कि आप देखोगे भाई हवा, अब मान लो हवा ऐसी ऐसी चल रही है और आप झाड़ू इस डायरेक्शन में लगाओगे तो वापस वो कूड़ा आ जाएगा। तो आप चेक किया कि अगर हवा ऐसी ऐसी चल रही है आप क्या करोगे, यहाँ से झाड़ू लगाना शुरू करोगे और इस तरह करते करते सारा एक तरफ जो है कूड़ा मतलब इकट्ठा कर दोगे। सेम होता है यहाँ पे कि आपको यहाँ पे वो वाली जगह देखनी होगी यहाँ से हम जो है रेप्लिकेशन को स्टार्ट कर सकें। रेप्लिकेशन तो पूरी होगी लेकिन वो जगह हम ढूंढते हैं और जो ऐसी जगह होती है जहाँ से हम रेप्लिकेशन को स्टार्ट करते हैं उस जगह को हम बोलते हैं ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, यानी कि रेप्लिकेशन की जहाँ से शुरुआत हो रही है तो इसको हम बोलते हैं ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब दो आपको बताया कि यूकैरियोट्स होते हैं हम लोग जो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग वगैरह, प्रोकैरियोट्स होते हैं जो मतलब जीव जंतु हो गए, एनिमल्स वगैरह हो गए। तो यूकैरियोट्स के अंदर ना मल्टीपल साइट्स होती हैं, यानी कि बहुत जगह होती हैं, यानी कि हम यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, हम बहुत सारी जगह है जहाँ से हम जो है इस रेप्लिकेशन के इनिशिएट यानी कि स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन जो प्रोकैरियोट्स होते हैं एनिमल वगैरह, उसमें एक आधी जगह होती है तो उनमें ज़्यादा नहीं होती है। तो हमें अपना देखना है तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि मल्टीपल साइड होते हैं, यहाँ से हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, उस ओरी यानी कि ओ आर आई, ओरी इसको बोलते हैं शॉर्ट में, तो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन वाली साइट को यहाँ पे ढूंढना होता है। तो उसको ढूंढने के लिए हमारा एक प्रोटीन होता है DNA. कौन सा प्रोटीन होता है? DNA.
वो इसको ढूंढेगा ऑरी को और वहाँ पे जाके क्या होगा, चिपक के वहाँ पे हल्का सा ना बबल क्रिएट कर देता है। अब जैसे मैं इसको यहाँ पे चलो आपको अच्छे से समझाता हूँ, तो मान लो यहाँ पे क्या है, अब अच्छे से देखते रहना यहाँ पे, ठीक है। तो ये मान लो हमारा पूरा का पूरा DNA था, ये DNA था। अब क्या होगा, मान लो इनको ये जगह मिली कि यहाँ से हम जो है replication को स्टार्ट कर सकते हैं। तो जब यहाँ पे शुरू होगी ना तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हल्का सा ऐसे चलता रहेगा। अब ये जगह आ गई तो इस तरह हो जाएगा हमारा, और यहाँ से इस तरह हो जाएगा हमारा, फिर बाकी हमारा चलता रहेगा। तो यहाँ पे हल्का सा क्या है ना बबल्स आ जाएगा। और ये बबल्स हमारा क्यों ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे एक तरह से इनिशिएट का पूरा सिग्नल साइन हो जाता है कि यहाँ से हम जो है DNA replication को अपने स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये पहला हमारा हो जाता है, और यहाँ पे बबल्स, और इसको करवाता कौन है, DNA ए नाम का प्रोटीन एक हमारा होता है, वो यहाँ शुरू करवाता है, ठीक है। तो जब ये पूरा हो जाता है then इसके बाद जब ये हमारा हो गया, शुरुआत हो गई, हमको जगह मिल गई, then इसके बाद हमारा एंजाइम आता है हेलिकेज। अब ये जो हमारा हेलिकेज एंजाइम है ना, ये क्या करेगा, यहाँ पे ये एंजाइम हमारा इधर लग जाता है, यानी कि इस तरह हमारा हेलिकेज एंजाइम लग जाएगा। और ये एंजाइम क्या करेगा, इन दोनों स्ट्रैंड को अलग-अलग करना शुरू करेगा। क्योंकि हमने क्या देखा सबसे पहले कि जो हमारी यहाँ पे DNA synthesis होगी वो हमारी सिर्फ एक स्ट्रैंड पे होती है, यानी कि ये दोनों अलग हो जाते हैं और एक पे। तो हमें क्या चाहिए, एक सिंगल स्ट्रैंड चाहिए। तो उस एक सिंगल स्ट्रैंड के लिए यहाँ पे क्या होता है कि ये DNA हेलिकेज नाम का हमारा एंजाइम है, वो क्या करेगा, इस वाले स्ट्रैंड को इधर भेजेगा और इस वाले को इधर भेजेगा। तो इस तरह क्या करेगा, इनको ऐसे अलग करना, ऐसे अलग करना जो है इनको शुरू कर देता है। तो आप इसको इस तरह समझ सकते हो कि मान लो ये हमारा DNA था, शॉर्ट में अच्छा समझ लो। अब क्या होगा, यहाँ से हेलिकेज एंजाइम आएगा और वो इनको इस तरह इस तरह इस तरह इनको खींचना शुरू कर देगा, इस तरह खींचना शुरू कर देगा। अब आप देख रहे हो कि यहाँ पे ये खुलते तो जा रहे हैं, लेकिन इनके खुलने से क्या हो रहा है ना, ये जो वायर जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ, ये बहुत ज़्यादा टाइट होता जा रहा है। और टाइट होने की वजह से क्या है, यहाँ पे देखो एक तरह से ये पूरे बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं और इसको हम बोलते हैं सुपर कॉइलिंग। क्या बोलते हैं, सुपर कॉइलिंग। यानी कि जब ये हमारा आता रहेगा, ये पास खुलता रहेगा, तो इस तरह क्या हो जाएंगे, ये हमारे बहुत ज़्यादा क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे। और इसको हम बोलते हैं इंटरकॉइलिंग, यानी कि एक तरह से यहाँ पे स्ट्रेस टेंशन क्रिएट होने लगती है। तो इसको then release करने के लिए हमारा यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे एक एंजाइम आता है हमारा टोपोआइसोमेरेज। तो वो क्या करेगा, वो साथ के साथ जो है इसको नॉर्मल, यानी कि इसको फिर से जो है नॉर्मल करता रहता है। तो यहाँ दो बातें समझ गए। पहला क्या है, यहाँ पे हमने इनिशिएट की साइट ढूंढी, साइट ढूंढने के बाद यहाँ पे क्या होगा, हेलिकेज हमारा एंजाइम लगेगा जो इसको यहाँ से अलग अलग करता रहेगा। और जब अलग कर रहा होगा तो भाई यहाँ पे टेंशन आ जाएगी, सुपर कॉइलिंग, तो इसको हमारा टोपोआइसोमेरेज क्या है, ठीक करता रहेगा। तो इस तरह ये हमारी एक प्रोसेस यहाँ पे चलती रहती है। अब जब यहाँ पे ये हेलिकेज क्या कर रहा था, इनको अलग कर रहा था ना, तो अगर आप गौर करोगे तो इस तरह का ये ऐसा हो जाएगा और ये ऐसा हो जाएगा। तो इस तरह क्या होगा, ये दोनों हमारे स्ट्रैंड जो है अलग-अलग इस तरह खुल जाएंगे। और जब ये खुल जाते हैं ना, तो इस वाले जो स्ट्रक्चर ये फॉर्म हुआ ना, इसको हम बोलते हैं replication फॉर्क। क्या बोलते हैं, replication फॉर्क। तो अब हम चलते हैं अपने मेन स्ट्रक्चर की तरफ, जिसका नाम क्या है, replication फॉर्क, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो अब अगर एक बार मैं इस वाले डायग्राम में आपको समझा दूं, तो यहाँ से पूरा DNA हमारा चलता जा रहा था और यहाँ पे हेलिकेज एंजाइम क्या है, यहाँ पे लग जा रहा है और इन दोनों को पूरा खोलता जा रहा है। और जब वो इन दोनों को ओपन करता जा रहा है, करता जा रहा है, तो यहाँ पे देखो इधर बहुत ज़्यादा मतलब इकट्ठे हो गए हैं और इधर इकट्ठे होने की वजह से यहाँ पे सुपर कॉइलिंग होगी। तो उसके लिए एंजाइम हमारा टोपोआइसोमेरेज है जो क्या करेगा, इनको ठीक करता रहेगा। और देखो वो इसको ठीक करता जा रहा है, तो यहाँ पे ये नॉर्मल आते जा रहे हैं।
यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टोर है, यहाँ पे ये नॉर्मल आते जा रहे हैं और देन उसको हेलिकेज हमारा खोलता जा रहा है। तो इस तरह ये दोनों चीज़ें हमारी यहाँ पे चलती रहती हैं। तो ये हेलिकेज इधर काम कर रहा है, टोपोआइसोमरेज उधर काम कर रहा है, ये सारा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे हमारा एक प्रोटीन होती है एस एस बी पी, इसको बोलते हैं सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन। अब इसका मेन काम क्या होता है, जैसे हमारे ये अलग हुए ना, देन वो क्या करेगा, वो एस एस बी पी हमारा यहाँ पे इस तरह क्या अटैच, अंदर की साइड से इस तरह यहाँ पे अटैच होने लगता है। और ये अटैच होने का इसका मतलब क्या है कि ये इनको प्रिवेंट करता है। यानी कि अब मान लो जो मैंने बोला कि यहाँ पे ये अलग हो गए, अब हो सकता है कि बाद में जाके ये फिर से जो है इस तरह हमारे ज्वाइन होने लगे। यानी कि इसको अगर मैं यहाँ बनाऊँ तो ये हमारे अलग हो गए, लेकिन अलग हो गए पता चले ये फिर से हमारे इस तरह की कॉइलिंग हमारी बनाने लगे। तो ये फिर से हमारे कॉइलिंग में कन्वर्ट ना हो जाए जब तक हमारा DNA ना बने, तब तक के लिए हम क्या करते हैं, हम इनको क्या करेंगे, यहाँ पे हम एस एस बी पी यानी कि सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन चिपका देते हैं और वो प्रोटीन क्या करेंगे, इन दोनों को सेपरेट रखते हैं, यानी कि अलग रखते हैं जिससे ये आपस में कनेक्ट ना हो पाए। तो यहाँ पे एक और काम पता चल गया, हेलिकेज मतलब उसने जगह ढूंढी हमारी, जगह ढूँढने के बाद हेलिकेज ने अलग किया, अलग करके यहाँ पे जो S S B P protein है और वो यहाँ पे चिपक गए और चिपक के क्या कर रहे हैं, वो इन दोनों दोनों के DNA के जो स्ट्रैंड है उनको अलग अलग रखने में हेल्प कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये पूरा अलग हो रहा है, हो गया, जिससे हमारी जो इंटर कॉइलिंग है वो यहाँ पे ना हो सके। तो इंटर कॉइलिंग मतलब ये आपस में फिर से जुड़ ना पाए और जो टोपोआइसोमरेज में ये सुपर कॉइलिंग को खत्म कर रहा है। तो इस तरह पूरा हो गया। तो अब हमारा काम आता है यहाँ पे मेन एंजाइम DNA पॉलीमरेज। अब DNA पॉलीमरेज ही हमारा वो मेन एंजाइम है जो क्या करेगा, पूरे के पूरे इनको, यानी कि जो नया DNA हमारा बनना है उसको फॉर्म करता है। तो अब आप यहाँ समझो, जैसे मान लो ये हमारे अलग हो रहे थे, तो मान लो कि अब हमारे जो स्ट्रैंड है वो यहाँ पे ये ऐसा एक स्ट्रैंड हमारा ये अलग हो गया और एक स्ट्रैंड हमारा ये अलग हो गया, तो इस तरह हमारा अलग हो गया। और यहाँ पे हेलिकेज हमारा एस एस बी पी हमारे यहाँ चिपके हुए जिनको प्रिवेंट कर रहा है, ये सबने काम किया। तो अब हमारा मेन एंजाइम आता है DNA पॉलीमरेज। अब DNA पॉलीमरेज हमारा वन टू थ्री टाइप में हो सकते हैं, तो इतना डिटेल्स में आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसलिए मैंने सिंपल DNA पॉलीमरेज आपके लिए लिखा हुआ है। अब ये DNA पॉलीमरेज का काम क्या होता है, अब ये जैसे हमारे ये अलग हो रहे हैं ना, तो ये अलग हो रहे हैं तो इनके पास ये क्या है, एक एक तरफ का बेस पेयर यहाँ पे प्रेजेंट है, कोई दिक्कत नहीं है। अब DNA पॉलीमरेज क्या करेगा, हमारे इधर ना फ्री न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, यानी कि जो न्यूक्लियोटाइड जिनके मिल मिलकर हमारा बेस बनता है, तो ये जो हमारा RNA पॉलीमरेज क्या करेगा, इन फ्री न्यूक्लियोटाइड्स को पकड़ेगा और यहाँ पे जाके इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह, और यहाँ पे इस तरह इसको जो है अटैच करेगा, और यहाँ पे ये फॉस्फेट ग्रुप के साथ मतलब अटैच हो जाएंगे इस तरह पूरा, और इस तरह अटैच करेगा, और अटैच करते करते क्या है ये आपस में बाउंड कर जाएंगे, और बाउंड करके ये इस तरह घूम जाएंगे वापस, और ये कंप्लीट DNA हमारा बन जाएगा। तो एक शॉर्ट फॉर्म में आपको पता चल गया कि DNA पॉलीमरेज का मेन काम क्या है कि वो इनको यहाँ पे जो न्यूक्लियोटाइड्स है ना, इनको यहाँ पे जोड़ता चला जाएगा, बेस पेयरिंग नाइट्रोजनस बेस के थ्रू यहाँ जुड़ते चले जाएंगे और आपस में फॉस्फेट के थ्रू यहाँ जुड़ते चले जाएंगे, और जुड़ते जुड़ते क्या करेंगे, एक न्यू DNA यहाँ पे पूरा का पूरा फॉर्म करते जाएंगे। लेकिन जितना आसानी से मैंने आपको ये बताया उतना सिंपली तरीके से ये होता नहीं है, क्योंकि ये जो हमारा DNA पॉलीमरेज है ना, ये काम ही नहीं करता है ऐसे। इसको स्टार्ट करने के लिए क्या चाहिए, एक प्राइमर चाहिए। अब प्राइमर का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जैसे जैसे हम लोग जब छोटे थे ना तो हमें ना सर वगैरह कोई मतलब काम बताते थे, तो हम कहते भाई ये काम तो हमें आता नहीं है, तो हम उनसे क्या कहते थे ना, आप सिर्फ ये बता दो कि स्टार्ट कैसे होगा, यानी कि स्टार्टिंग एक बार हमारे सामने करके दिखा दो। एक बार वो बता देते भाई ऐसे ऐसे करके होगा, उसके बाद हम वो काम करते रहते थे। तो DNA पॉलीमरेज का कुछ इसी तरह का फाइंड होता है कि वो यहाँ पे जो है इसको स्टार्ट नहीं कर पाता, तो उसको स्टार्ट करने के लिए क्या चाहिए, उसको चाहिए एक प्राइमर। अब ये जो प्राइमर होता है ना, ये हमारा होता है एक RNA प्राइमर होता है, यानी कि प्राइमर का कुछ नहीं मतलब प्राइमर का होता है एक शॉर्ट सेगमेंट है, यानी कि जैसे आपको ये दिख रहा होगा तो इस तरह की एक मतलब ये पूरा एक स्ट्रैंड ही होता है, लेकिन एक बहुत ही छोटा स्ट्रैंड होता है, इस तरह का एक मान सकते हो कि स्ट्रैंड होता है एक छोटा सा। तो ये जो छोटे स्ट्रैंड होते हैं ना, इसको बनाता कौन है, इसको बनाते हैं प्राइमेज एंजाइम। क्या बनाते हैं, प्राइमेज एंजाइम बनाता है, जो यहाँ लिखा होगा। और ये प्राइमेज एंजाइम नाम से देखो सेम सेम है, तो ये जो प्राइमेज एंजाइम है ना, ये इस RNA प्राइमर को बनाएगा और बनाकर क्या करेगा, यहाँ पे जैसे मान लो ये स्टार्टिंग है हमारी, तो यहाँ समझो कि ये स्टार्टिंग पे हमने ये रेड कलर में क्या है RNA प्राइमर को बना के अटैच कर दिया। अब जैसे ही हमारा ये अटैच हो जाएगा ना, इसके बाद जो हमारा DNA पॉलीमरेज है वो बाकी का काम संभाल लेता है। वो कहता है भाई अब बस, अब आप जाओ मैं कर लूंगा, मेरे लिए हो गया। तो उसने जैसे ही देखा प्राइमर ने RNA प्राइमर इस तरह यहाँ पे बनाया। अब DNA क्या करेगा, जो हमारी ये फ्री न्यूक्लियोटाइड्स हैं इनको पकड़ पकड़ के जो है यहाँ पे जोड़ना शुरू कर देगा, और जहाँ पे जोड़ जोड़ के जो है अच्छे से पूरा इस तरह जोड़ना शुरू कर देगा, और ये आगे हमारे चलता रहेगा, और इस तरह हमारा जो है पूरा का पूरा DNA पॉलीमरेज जो है DNA को बनाना शुरू कर देता है। और ये जो बनाता है ना, ये ऐसा नहीं है आप लोग कोई भी कहीं भी जोड़ देंगे। जो DNA में हमारा बेस पेयर था, यानी कि जो हमारा ए था वो टी के साथ बाइंड करेगा, और जो हमारा यहाँ पे सी था वो ट्रिपल वन जी के साथ बाइंड करेगा ना। तो इस तरह जब ये कनेक्ट होते हैं ना, इसी तरह हमारे यहाँ पे बाइंड करेंगे। ऐसा नहीं कोई भी कहीं जोड़ दो। अगर ऊपर मान लो इधर ए है तो नीचे वाला ये टी वाला होगा, अगर इधर ये जी है तो इधर वाला सी होगा, अगर ये सी है तो ये वाला जी होगा, अगर ये ए है तो ये वाला टी होगा। तो इस तरह हमारे ये आपस में जुड़ना शुरू होते हैं, और जुड़ते जुड़ते क्या होता है, ये इस तरह पूरा का पूरा हमारा RNA DNA यहाँ पे बनना शुरू हो जाता है। अब बोलोगे सर ये तो बहुत सिंपल हो गया, तो यहाँ भी कहानी नहीं रुकती है। क्यों नहीं रुकती है? क्योंकि ये जो हमारा DNA पॉलीमरेज है ये काम करता है सिर्फ एक स्ट्रैंड पे, यानी कि जो हमारा जैसे स्टार्टिंग में मैंने क्या बताया, ये जो पेरेंट है ना ये दो वाले स्ट्रैंड में टूट गया। अब आपको क्या बताया कि इसमें एक स्ट्रैंड हमारा होता है फाइव से शुरू होगा, और यही हमारा ये वाला जा रहा है, ये वाला जा रहा है, ये हमारा थ्री पे ख़त्म होगा। तो जो ऊपर वाला है वो हमारा थ्री पे शुरू होगा और फाइव पे ख़त्म होगा, इस तरह चलता है। तो ये जो हमारा है ना, ये जो DNA पॉलीमरेज है ये सिर्फ काम करता है फाइव से थ्री वाले प्राइम पे, और ये जो फाइव से थ्री वाला, जैसे हमने यहाँ पे DNA इस साइड से लिया है तो इस साइड से लेंगे, यहाँ से चलता जाएगा। तो ये वाला स्ट्रैंड जो हमारा है ये फाइव से शुरू हो रहा है और थ्री पे ख़त्म हो रहा है, और ये वाला जो हमारा है ये हमारा थ्री से शुरू हो रहा है और फाइव पे ख़त्म हो रहा है। तो ये जो हमारा DNA पॉलीमरेज है ये सिर्फ मेन वाला जो हमारा स्टैंड होगा, जैसे फाइव से थ्री वाला जो मेन स्टैंड होता है इसी पे काम करेगा, और जिस पर ये काम करता है उसको हम बोलते हैं लीडिंग स्टैंड। क्या बोलते हैं? लीडिंग स्टैंड बोलते हैं। और ये यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि सिर्फ एक डायरेक्शन का होता है, यानी कि ये हमारा इस फॉर्म में। अब ये देख लो, स्ट्रैंड जो हमारा DNA है वो इस डायरेक्शन में आ रहा है, किसमें आ रहा है? इस डायरेक्शन में आ रहा है, ऐसे ऐसे चलता जा रहा है। अब जो RNA पॉलीमरेज DNA पॉलीमरेज है वो हमारा इस डायरेक्शन में, यानी कि इधर से जो है इसको बनाता जा रहा है, बनाता जा रहा है, और बना किस पे रहा है? सिर्फ एक स्टैंड पे, जिसका नाम है लीडिंग स्टैंड। और क्यों है? क्योंकि वो सिर्फ एक डायरेक्शन में काम करेगा। ये फाइव से थ्री जा रहा है क्योंकि ये थ्री से फाइव यहाँ पे बनाता जाएगा। तो इस तरह हमारा ये पूरा काम करता रहेगा।
अब इसने जो मेन लीडिंग स्ट्रैंड था इसमें सिर्फ एक चीज़ काम आई, वो थे RNA प्राइमर, और इसको लगा के DNA ने बाकी काम कर दिया। अब इसका जहाँ पे ये कंटिन्यूस हमारी बनती जा रही है इसको हम बोलते हैं कंटिन्यूस रेप्लिकेशन। क्या बोलेंगे यहाँ पे? कंटिन्यूस रेप्लिकेशन। लेकिन अब जो दूसरा स्ट्रैंड है भाई इसका भी तो कुछ करना है ना, तो इसको जहाँ पे हमारा मतलब ये DNA पॉलीमरेज अच्छे से काम नहीं करता, इसको हम बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं? लैगिंग, क्योंकि ये लैग कर रहा होता है भाई, इसका अच्छे से काम धंधा नहीं चल रहा होता है, इसको बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। और इसमें हमारे जो बनते हैं वो हमारे कंटिन्यूस, यानी कि रेप्लिकेशन कंटिन्यूस नहीं होती, तो उसको हम डिसकंटिन्यूस रेप्लिकेशन भी बोलते हैं। अब आप बोलोगे सर यहाँ तो DNA हमारे दो बने, यहाँ से हमारे दो गए, तो DNA तो हमारे दो बन रहे हैं, तो आखिर बने कैसे? क्योंकि जो मेन हमारा लीडिंग स्ट्रैंड था उसको तो भाई यहाँ ने DNA पॉलीमरेज ने बना दिया, लेकिन इसका क्या हुआ? तो यहाँ पर हमारे कुछ शॉर्ट फ्रैगमेंट जुड़ जाते हैं जो हमारे मतलब इसके पार्ट नहीं होते हैं, वो जुड़ जाते हैं, उसको हम बोलते हैं ओकाजाकी फ्रैगमेंट। अब ये हमारे ना टेम्परेरी फ्रैगमेंट्स होते हैं, ऐसा नहीं है परमानेंट यही रहेंगे, ये हमारे टेम्परेरी फ्रैगमेंट्स होते हैं। तो ये जुड़ जुड़ के हमारे क्या है यहाँ पे जुड़ना शुरू हो जाते हैं, और जब ये हमारे इस तरह जुड़ जाते हैं देन बाकी का जो हमारा DNA पॉलीमरेज है वो देन यहाँ पे काम करेगा, और जो बचे हुए हैं यहाँ पे उनको वो यहाँ पे फॉर्म कर देगा, यानी कि जो बचे हुए हैं उनको वो यहाँ पे फॉर्म कर देगा। अब DNA पॉलीमरेज यहाँ पे मतलब सिंपल क्या समझ गए कि यहाँ पे जो टेम्परेरी रूप में हमारे ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स होते हैं वो यहाँ पे आके क्या करना है बनना शुरू हो जाते हैं, और जब पूरे बन जाते हैं उसके बाद DNA पॉलीमरेज यहाँ लगेगा। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, हमारा ये वाला और ये वाला दोनों स्ट्रैंड हमारे बन के तैयार हो जाएंगे, यानी कि चलते रहेंगे चलते रहेंगे, और एट लास्ट में क्या होगा, यहाँ से इनका टर्मिनेशन का जैसे ही टाइम आएगा यहाँ से कट हो जाएंगे। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि चलो यहाँ मान लो, तो अब हमारे यहाँ पे दो बन के तैयार हो गए। तो अभी मैं इनको सीधे ही दिखा देता हूँ। तो मान लो एक हमारा ये बना है, एक ये बना है जो हमारे पेरेंट्स वाले थे, और यहाँ पे अगर नीचे देखा जाए तो ये हमारे यहाँ पे इस तरह मतलब बनते चले गए हैं, और इधर हमारा ये बनते चले गए हैं। अब इन दोनों में अभी ये कंप्लीट नहीं हुए, DNA हमारे ये दो हो गए, लेकिन ये कंप्लीट नहीं है। क्यों? क्योंकि इस वाला जो ऊपर वाला था उसमें स्टार्टिंग में हमारा RNA प्राइमर लगा था, और नीचे वाला था उसमें हमारा बहुत जगह क्या है ओकाजाकी फ्रेगमेंट लगे हुए हैं। तो अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे हमारा एंजाइम आता है एक्सोन्यूक्लियेज, एक्सोन्यूक्लियेज। अब ये एंजाइम क्या करेगा ना, ये एंजाइम इन वाले पार्ट को, यानी कि इसको, इसको, इसको ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को और इसको RNA प्राइमर को रिमूव करेगा। अब रिमूव करने के बाद हमारा जो DNA पॉलीमरेज एंजाइम है, जो हमारा, क्योंकि भाई DNA पॉलीमरेज को क्या चाहिए, उसको स्टार्ट करने के लिए एक प्राइमर की जरूरत होती है। अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर ये हटा दो तो बाकी का तो हमारा बना हुआ है, और यहाँ पर ये हटा दो तो थोड़ा थोड़ा पार्ट है। तो अब क्या करेगा, DNA पॉलीमरेज जो बचा हुआ था ना उसको भी फिर से बनाना शुरू कर देगा तुरंत इन अलग वालों पर, और फिर से जो है इनको यहाँ पे बनाना शुरू कर देगा। और जब फिर से बना देगा तो अब यहाँ पे जो है कंप्लीट हमारे DNA पॉलीमरेज हो जाते हैं। लेकिन वो हमारे क्या है कुछ टुकड़ों में हो गए, जैसे यहाँ पे ये टुकड़ा हो गया, यहाँ पे ये टुकड़ों में हो गया, ये टुकड़ों में। देन हमारे यहाँ पे एंजाइम आता है लास्ट में DNA लाइगेज, और DNA लाइगेज एंजाइम क्या करेगा, इन सबको आपस में जोड़ देगा, इन कट को हटा देगा, जोड़ देगा, और देन इन सबको सील कर देगा। और जब ये पूरा हो जाता है देन उसके बाद आखिरी में हमारा जो मतलब यहाँ पे DNA लाइगेज ही एंजाइम है और पॉलीमरेज एंजाइम है, वो क्या करेगा, वो इनकी करता है प्रूफ रीडिंग। क्या करता है, प्रूफ रीडिंग करता है। और प्रूफ रीडिंग में क्या करेगा, अगर यहाँ पे कोई गलत बॉन्ड जुड़ गया हो, जैसे ए के साथ टी जुड़ना चाहिए लेकिन ए के साथ सी जुड़ गया, कोई भी गलत जुड़ गया होगा तो उसको डिलीट कर देगा, कुछ भी होगा उसकी जगह दूसरा लगा के, और फाइनली क्या करेगा, DNA पॉलीमरेज इसको प्रूफ रीड करके एकदम फर्स्ट क्लास DNA बना के तैयार कर देगा। और ये जो फर्स्ट क्लास DNA है देन ये हमारे जो है दो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर पूरा अगर एक बार हम रिवाइज करेंगे तो सबसे पहले क्या हुआ, हमारे यहाँ पे एक और यानी कि ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन की साइट ढूंढी, साइट ढूँढने के बाद वहाँ पे एक छोटा सा मतलब बबल बनेगा, हमको पता लग गया। देन वहाँ पे एंजाइम लगेगा हेलिकेज, हेलिकेज एंजाइम इनको जो है अनवाइंड अनजिप यानी कि इनको एक तरह से खोलना शुरू करेगा। ऐसा लग रहा है ना जैसे हम चैन खोल रहे हैं, तो इनको खोलना शुरू करेगा और इसको दो पार्ट्स में करेगा। इसकी वजह से जो सुपर कॉइलिंग होगी इसको टोपो आइसोमरेज ठीक कर देगा। अब हेलिकेज ने जब इसको खोला तो इसको खोलने के बाद यहाँ पे रेप्लिकेशन फॉर्क बनेगा। अब रेप्लिकेशन फॉर्क बन गया, देन यहाँ पे हमारा मेन एंजाइम DNA पॉलीमरेज आएगा। अब इसको जरूरत के लिए कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे RNA पॉलीमरेज प्राइमर चाहिए एक, तो प्राइमर एंजाइम इस प्राइमर को लगा देगा और इसके लगने के बाद DNA पॉलीमरेज इसको यहाँ पे कंटिन्यूस बनाना शुरू कर देगा। बना कैसे रहा है तो जो हमारे फ्री न्यूक्लियोटाइड्स घूम रहे हैं उनको पकड़ पकड़ के यहाँ पे जोड़ रहा है और हमारा ये बनता जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये हमारा काम करता है सर मेन स्टैंड फाइव से थ्री वाले पे, तो जब ये यहाँ पे काम करेगा ना हमारा, ये डायरेक्शन भी देख लेना, आप बोलोगे सर थ्री से प्राइम है, फाइव से थ्री, क्योंकि डायरेक्शन देख लो, ठीक है। तो जब ये इस पे काम करेगा यहाँ पे फाइव से थ्री, तो इसको हम बोलेंगे लीडिंग, और ये उल्टे वाले पे काम नहीं करेगा उसको बोलेंगे लैगिंग। और उसके बाद जब लीडिंग वाला है तो यहाँ ये बाकी बनाता रहेगा। अब जो हमारा लैगिंग वाला है इसमें क्या होगा, जो हमारे ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स थे वो जाके जुड़ना शुरू कर देंगे और फाइनली एंड में जाके क्या होगा, हमारा एक एक्सो न्यूक्लियस एंजाइम आएगा, वो क्या करेगा, इन जो फ्रेगमेंट्स थे ये वाले और इधर RNA प्राइम है इसको हटाएगा। हटाने के बाद हमारा DNA पॉलीमरेज फिर से जो है उसको कंप्लीट बना देगा और जब कंप्लीट बन जाएंगे तो DNA लाइगेज क्या करेगा, उसको ज्वाइन करेगा, सील करेगा और उसके बाद हमारी जो RNA पॉलीमरेज है वो प्रूफ रीडिंग इसकी करेगा, यानी कि कुछ गड़बड़ तो नहीं है। और फाइनली में जाके हमारा ये दो DNA आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो इतनी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाती है। आई होप आपको ये सब समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट आप एक बार थोड़ा सा बैक करके जो है इसको देख सकते हो। बहुत टफ था, अगर आपको ये एक बार में समझ आ गई तो समझ लो आप भाई बहुत ज़्यादा होशियार बच्चे हो, दिमाग अच्छा है, और नहीं समझ आया तो थोड़ा सा भाई एक बार फिर से देख सकते हो। तो अब अगर बात करें हम RNA synthesis के बारे में तो समझ सकते हो कि एक फर्स्ट स्टेप होता है हमारा जीन एक्सप्रेशन का। अब जीन एक्सप्रेशन क्या होता है, तो आपको ये पता होगा कि जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन है वो DNA के अंदर स्टोर होती है। अब ये जो इन्फॉर्मेशन है भाई इसका कुछ तो काम होगा ना, हमारी बॉडी में क्यों स्टोर है, तो ये इन्फॉर्मेशन हमारी काम आती है बायोलॉजिकल कुछ फंक्शंस में। जैसे इस इन्फॉर्मेशन की मदद से हमारी बनती है Transcription यानी कि RNA, और उस RNA की मदद के बाद देन हमारा बनता है Translation यानी कि प्रोटीन्स बनती है। तो ये जो Transcription Translation है ये दो प्रोसेस हमारी होती है जीन एक्सप्रेशन की, जिसमें पहला हम आज पढ़ने वाले हैं Transcription के बारे में, और इसी Transcription को हम क्या बोलते हैं, RNA synthesis बोलते हैं। तो Transcription is none other than it is a process of Transcription, RNA synthesis. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे DNA था हमारा, Transcription हुआ, RNA बना, फिर इसका Translation हुआ और हमारे प्रोटीन्स फॉर्म हो जाती हैं। और प्रोटीन्स हमारी केवल अमीनो एसिड से नहीं बनती, बल्कि इसके अंदर जो हमारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है ना उससे भी बनती है। तो अब थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक आने वाला है यहाँ पे, तो थोड़ा सा और दिमाग अपना पैना कर लो भाई, चाकू ताज़ा कर लो, ठीक है। तो Transcription प्रोसेस इस एक हाईली सिलेक्टिव होती है, यानी कि जो हमारा DNA है ना, तो DNA के हर एक पार्ट से हमारा RNA नहीं बनता, बल्कि DNA का कुछ स्पेसिफिक रीजन होता है, वहां से हमारा जो है RNA फॉर्म होता है।
और ऐसा मैं प्रॉपर रीजन नहीं पता, लेकिन ये कोडिंग की वजह से हमारा हो सकता है। कोडिंग क्या होती है तो आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो मेन एंजाइम हमारा होता है वो होता है RNA पॉलीमरेज। ये मेन एंजाइम है जो हमारी Transcription को परफॉर्म करता है। तो अब जो स्टेप है उसके बारे में बात करें तो RNA synthesis हमारी तीन स्टेप में होती है। पहला हमारा होता है इनिशिएशन, दूसरा होता है हमारा इलोंगेशन और तीसरा हमारा होता है टर्मिनेशन। क्या होता है? टर्मिनेशन। अब इनिशिएशन के बारे में बात करें तो सबसे पहले क्या होता है, हमारा जो RNA पॉलीमरेज एंजाइम है वो हमारा अटैच हो जाता है DNA के साथ में। ये पूरा DNA है और उसके साथ अटैच हो जाएगा और अटैच होने के बाद वो वहाँ पे मूव करेगा, इस तरह पूरा मूव कर रहा है और मूव करते करते वो जब तक एक प्रमोटर रीजन होता है उसके साथ जाके बाइंड ना हो जाए तब तक मूव करेगा। तो जैसे ही वो यहाँ पे मूव करेगा वो बाइंड हो जाता है प्रमोटर रीजन के साथ में। तो जैसे ही वो इसको एनकाउंटर करेगा, यानी कि attach to DNA molecule move along to recognise, जैसे ही रिकॉग्नाइज करेगा प्रमोटर रीजन को करेगा, वहीं से जो है हमारी Transcription की जो पाथवे यानी कि Transcription प्रोसेस है वो हमारी शुरू होती है। तो जैसे ही इसने प्रमोटर रीजन को वो किया, उसके बाद क्या होगा, जो हमारा DNA है डबल हेलिक्स वाला है वो अनवाइंड होना है, यानी कि यहाँ से जैसे ही इसने बाइंड करेगा जो RNA पॉलीमरेज है वो इनको दो पार्ट्स में तोड़ना शुरू करेगा। तो यहाँ पे मैं इतना पार्ट जूम कर लेता हूँ मान लो, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, RNA पॉलीमरेज ने इसको सेंस किया और उसने क्या किया, यहाँ पे DNA पॉली जो हमारा DNA था उसको दो पार्ट में यहाँ पे डिवाइड कर दिया, यानी कि अनवाइंड कर दिया। अनवाइंड ये हमारा अलग नहीं होता, ये हमारा उससे अलग इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा था कि हम देख रहे थे कि हम पूरा अलग कर रहे थे, ये पूरा हमारा खुलता जा रहा था और उसके बाद ये अलग अलग बन जा रहे थे। इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें क्या होता है, जैसे मान लो ये DNA हमारा है तो DNA क्या हो जाएगा, जैसे मान लो अगर यहाँ पे हमारी RNA प्रोसेस हो रही है इस जगह, मान लो ये हमारी साइड मिलती है RNA की, तो ये हमारी DNA क्या करेगा इस तरह करके और इस तरह बस हमारा जो है थोड़ी देर के लिए ये हो जाता है। उसके बाद ये हमारी चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। तो सिर्फ हमारा ये क्या है, अनवाइंड हो जाता है। अनवाइंड मतलब खुल जाता है और खुलने के बाद ये बाद में फिर पहले जैसा हो जाएगा। तो ये बस हमारा इस तरह खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से हमारी जो है RNA की प्रोसेस जो है बनना शुरू हो जाती है। तो सबसे पहले हमें क्या मिला, यहाँ पे प्रमोटर सीक्वेंस मिला, यहाँ पे मिल गया, RNA पॉलीमरेज कनेक्ट हुआ और यहाँ करने के बाद उसने उसको अनवाइंड किया। अब जो अनवाइंड हो जाएगा तो केवल एक स्ट्रैंड यहाँ पूरे चलते रहती है हमारी। अब ये जो हमारी RNA synthesis है ना, ये हमारी दोनों स्ट्रैंड पे काम नहीं करती, क्योंकि हमें सिर्फ एक स्ट्रैंड चाहिए। तो ये हमारी किस पे काम करती है, थ्री प्राइम से फाइव वाले पे। अब बोलोगे सर इस पे उल्टा क्यों काम कर रही है? उल्टा इसलिए काम कर रही है क्योंकि जो हमारा RNA बनेगा ना वो बनता है फाइव प्राइम से थ्री प्राइम के डायरेक्शन में। तो आपको पता है कि ये एंटी पैरेलल होते हैं। अगर हमें फाइव से थ्री वाला चाहिए ना तो ये हमें किस पे चलाना पड़ेगा, थ्री से फाइव वाले पे चलाना पड़ेगा, तभी हमारा फाइव से थ्री बनेगा। अगर हमें जो है मतलब अगर हम फाइव से थ्री वाले पे चलाएंगे तो हमें उसका उल्टा थ्री बाई फाइव की मिलेगी, जो हमें चाहिए नहीं। तो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम वाली हमको यहाँ चाहिए, इसलिए चलता है। बाकी ये जिसको नहीं पता होगा तो हमने DNA के स्ट्रक्चर में फाइव प्राइम थ्री प्राइम क्या होते हैं कैसे होते हैं सब अच्छे से बात की है, आप जाके देख लेना, थोड़ा सा पीछे करके आपको टाइम स्टेप मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे अब क्या होगा, ये एम आर एन ए मतलब ये जो हमारा है ना ये यहाँ पे बनना शुरू हो जाता है धीरे धीरे। तो पहला स्टेप हमारा इनिशिएशन था और इसमें सिंपल क्या हुआ, RNA पॉलीमरेज अटैच हुआ, प्रमोटर रीजन को उसने चेक किया और वहां जाके उसने अनवाइंड कर दिया और अनवाइंड करके अब यहाँ पे बनना शुरू हो गया। ये हमारा नेक्स्ट में होगा। अब कैसे बनना शुरू होता है इसको देखते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि अब जो हमारा RNA पॉलीमरेज है वो कुछ राइबो न्यूक्लियोटाइड्स, क्योंकि यहाँ पर राइबो शुगर प्रेजेंट हो इसलिए इसका नाम राइबो न्यूक्लियोटाइड्स है।
उनको पकड़ता है। और राइबो न्यूक्लियोटाइड्स में आपको पता होगा हमारे चार होते हैं यहाँ पे, एडेनिन, यूरेसिल और यहाँ पे साइटोसिन और ग्वानिन, ये चार पाए जाते हैं। तो अब यहाँ पे क्या करेगा कि ये राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के जो फ्री वाले होंगे उनको ढूंढेगा और उनको ढूंढ के क्या करेगा, यहाँ पे इस वाल के साथ इधर जाके क्या अटैच करना शुरू करेगा। और जब यहाँ पे अटैच करना शुरू करेगा तो धीरे धीरे यहाँ पे जो है RNA का बनना शुरू हो जाता है। तो इसी तरह ये हमारा चलता रहता है। और जब इसकी इलोंगेशन करेगा तो प्रॉपर ऐड करेगा बेस पेयर को, यानी कि रीडिंग भी ज़रूरी है। जैसे यहाँ पे मान लो ऊपर जुड़ता जा रहा है तो यह पूरा जुड़ रहा है। तो अब देखो आपको बताया कि DNA के पास तो हमारा थायमिन भी होता है, लेकिन जब हम RNA बनाएंगे तो हमें थायमिन की जरूरत नहीं है। तो जहां भी थायमिन होगा उसके साथ ही हमारा बाइंड नहीं करता है। सिर्फ हमारा बाइंड क्या करेगा, हमारा जो ए होगा एडेनोसिन वो हमारा यूरेसिल के साथ, साइटोसिन हमारा ग्वानिन के साथ, ग्वानिन हमारा साइटोसिन के साथ और हमारा ये ए हमारा यू के साथ। तो इस तरह ये हमारा बाइंड करते करते RNA हमारा यहाँ पे जो है फॉर्म होता रहता है धीरे धीरे। अब जो हमने DNA का पार्ट वो थ्री से फाइव लिया, जूम कर लिया मैंने थोड़ा, और ये फाइव से थ्री है वो हमारा यहाँ ब्लैक कलर में पूरा बनता जाता है। तो जैसे ही हमारा चलता जाएगा अब आएगा टर्मिनेशन वाला पार्ट। अब जैसे ही हमारी RNA की synthesis हो जाती है, RNA पॉलीमरेज चलता जा रहा है, बनाता जा रहा है, चलता बनाता जा रहा है, उसको एक टर्मिनेटर रीजन यानी कि टर्मिनेशन साइट मिलेगी। और जैसे ही RNA पॉलीमरेज क्या करेगा, उसको सेंस करेगा, यहाँ पे RNA पॉलीमरेज को जैसे ही सेंस करेगा वो यहाँ पे इस प्रोसेस को स्टॉप कर देगा। और स्टॉप करने के बाद ये हमारा कट होके क्या हो जाएगा, ये देखो बाकी का जो मैंने चलाया ना, ये हमारा जैसे इसी के बीच में इस तरह हमारी ये RNA पूरा बनता जा रहा है। <clears throat> जैसे यहाँ देखेंगे ये वाले कट गया, यहाँ से ये कट होके और ये RNA हमारा जो है इससे बाहर आ जाएगा और DNA हमारा बाकी का अलग चला जाएगा। तो ये जो RNA वो हमारा इस तरह बाहर आ जाएगा। अब ये जो बाहर आया है ये हमारा कंप्लीट नहीं है, तो इसको हम जो है प्री एमआरएनए बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्री एमआरएनए बोलते हैं। पहले हमारा एमआरएनए बनता है तो प्री एमआरएनए बोलते हैं, और ये हमारा फाइव से थ्री वाला बन गया। अब यहाँ पे होती है इसकी मैचुरेशन। अब मैचुरेशन के टाइम पे क्या होगा, तो यहाँ पे कुछ हमारे अमीनो एसिड्स होते हैं, वो हमारे क्या करेंगे, इसके दाएं बाएं जुड़ जाते हैं। तो इसके आगे जो हमारा कैप होता है यहाँ पे हमारा कौन सा जुड़ता है, यहाँ पे जुड़ता है मिथाइलेटेड ग्वानिन। क्या जुड़ता है, मिथाइलेटेड ग्वानिन, वो यहाँ जुड़ेगा। और कुछ हमारा पॉली एडिनाइलेशन टेल होगा वो हमारी यहाँ पे जुड़ जाएगी। और ये जब यहाँ पे जुड़ जाएंगे तो ये जुड़ते क्यों हैं, जिससे इस एमआरएनए को क्या कर सकें, ये प्रिवेंट कर सकें, <clears throat> मतलब कोई भी ये मतलब डिग्रेड ना हो जाए, खराब ना हो जाए, प्रिवेंट कर सकें, इसलिए यहाँ जुड़ते हैं। और आपको पता होगा जो हमारा RNA है वो लेस स्टेबल होता है, तो इसीलिए ये दोनों जो हमारे अमीनो एसिड था वो यहाँ पे जुड़ के इसको प्रोटेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे प्रोसेस होती है हमारी स्प्लाइसिंग की। अब स्प्लाइसिंग प्रोसेस अगर आपको याद होगा, जब मैंने RNA के फंक्शंस में पढ़ा था तो फंक्शंस में आपने क्या देखा था, यहाँ पे कहाँ गया हमारा <clears throat> ये, तो ये जो हमारा एस एन आर एन ए है और ये एम आर एन ए है, ये हमारे क्या आर एन ए स्प्लाइसिंग में करता है, यानी कि जो एस एन आर एन ए है स्मॉल न्यूक्लियस, तो ये मेनली क्या करेगा, ये यहाँ पे करवाता है स्प्लाइसिंग। अब स्प्लाइसिंग में मेनली क्या होगा, अगर यहाँ पे कोई ऐसा है जिसमें ये नहीं है, जैसे अब मैंने आपको बताया मान लो एक बॉन्ड यहाँ टी था और इधर ए था, तो अब ए टी के सामने आया तो भाई बाइंड तो करेगा नहीं, क्योंकि भाई जो आर एन ए है उसमें ए टी तो होता ही नहीं है, तो ये हमारा खाली छूट गया। अब जो ऐसे हमारे नॉन कोडिंग वाले सीक्वेंस है जिसमें हमारा ये बाउंड नहीं बना है और जिसका कोई मतलब नहीं है, आगे जाके कोई काम नहीं आने वाला आर एन ए में, उसको क्या करेगा, ये रिमूव करेगा बाय स्प्लाइसोसोम एक्सीजन की मदद से, स्प्लाइसिंग जो प्रोसेस है। और इसको करवाता कौन है, S N M R N A करवाता है। क्या करवाता है, S N M R N A करवाता है यहाँ पे। तो इस तरह ये हमारा पूरा चलता रहता है। और लास्टली क्या होगा, जो हमारा मैच्योर्ड आर एन ए है, एम आर एन ए, वो हमारा फॉर्म हो जाता है और जो आगे प्रोटीन की synthesis में हमारे फर्दर यूज होगा। तो जो हमारा RNA Transcription ये प्रोसेस थी, वैसे बहुत भाई कॉम्प्लिकेटेड थी, मैंने सिंपल आप लोगों के लिए बनाई है कि ये हमारा जीन एक्सप्रेशन का फर्स्ट स्टेप है, DNA से RNA बनना, इसको Transcription बोलते हैं। और ये synthesis ऑफ RNA है, ये तीन स्टेप में होगी, इनिशिएशन, इलोंगेशन, टर्मिनेशन। इनिशिएशन में मेनली क्या हो रहा है, हमारा RNA पॉलीमरेज प्रमोटर रीजन को ढूंढेगा, ढूंढते ही वहाँ पे ये अनवाइंडिंग शुरू हो जाती है। फिर यहाँ पे इलोंगेशन में क्या होगा, अब जो राइबोन्यूक्लियोटाइड्स हैं उनको जो हमारा RNA पॉलीमरेज है वो उनको यहाँ पे अटैच करना शुरू करेगा। अटैच करेगा कोडिंग के पेयर बना के, यानी कि जो ए यू के साथ, सी जी के साथ, इनकी तरह कोडिंग के पूरे पेयर बना बना के इनको यहाँ पे ऐड करेगा। और ऐड करता है जो हमारे ऐसे खाली रह जाएंगे उसको बाद में देखेंगे। ऐड होने के बाद टर्मिनेशन क्या करेगा, जैसे ही यहाँ RNA पॉलीमरेज हमारा टर्मिनेटर रीजन को सेंस करेगा, वो यहाँ पे इनको स्टॉप कर देगा, कट करके, और ये जो पूरा प्री एमआरएनए है वो बाहर निकल जाएगा। प्री इसलिए क्योंकि ये हमारा मतलब मैच्योर नहीं है। उसके बाद मैचुरेशन में इसके आगे पीछे यानी कि कैप मिथाइलेटेड ग्वानिन और टेल पे हमारा पॉलीमरेज जुड़ जाएंगे, और जुड़ने के बाद क्या करेंगे, इसको प्रोटेक्ट करेंगे कि ये डिग्रेड ना हो जाए, खराब ना हो जाए। और उसके बाद स्प्लाइसिंग होगी इसकी, S N M R N A करेगा, वो क्या करेगा, जो नॉन कोडिंग है जैसे टी और ए हो गए, इनका आपस में कोड नहीं बन रहा, तो ऐसे जो जंक वाले हैं उनको रिमूव करके हमारा एक फाइनल एमआरएनए जो है तैयार करता है, ठीक है। और ये फाइनल एमआरएनए हमारा प्रोटीन में जो है आगे हेल्प करेगा synthesis करने के लिए। तो अब हम बात करते हैं अपने फाइनल टॉपिक protein synthesis या फिर Translation, इसको जो है Translation बोलते हैं, तो इसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। अब पहली बात, ये हमारा जीन एक्सप्रेशन का सेकंड टॉपिक होता है। जीन एक्सप्रेशन मेनली क्या होता है, तो ये मैंने आपको अभी यहाँ बता दिया कि जो भी हमारा मतलब DNA RNA जो मतलब जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है हमारे DNA के अंदर, उस इंफॉर्मेशन Genetic इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके हम अपने RNA को बनाते हैं, और यही RNA देन क्या करेगा, प्रोटीन्स को बनाता है। तो इसी प्रोसेस को हम जीन एक्सप्रेशन बोलते हैं। जीन एक्सप्रेशन जो भी Genetic इन्फॉर्मेशन है जो जीन्स की फॉर्म में स्टोर होती है उनका यूज़ कर रहे हैं, उनको यूटिलाइज कर रहे हैं, तो उसी को जीन एक्सप्रेशन यहाँ पे बोल देते हैं। अब Translation हमारा एक प्रोसेस होती है जिसमें हम प्रोटीन की synthesis करते हैं from the help of mRNA. अब इसके अंदर कुछ हमारे कंपोनेंट्स होते हैं ना, पहले इनके बारे में बात करते हैं जिससे आपको ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा जो है सिंपल हो जाएगी। तो पहला हमारा होता है mRNA। अब ये mRNA हमने जो क्या किया है अपने DNA से बनाया है, तो ये मेनली क्या है, Genetic इन्फॉर्मेशन को कंटेन करता है in the form of codons. Codons क्या होते हैं इसके बारे में भी बात करूंगा। फिर जो tRNA होता है ये हमारे अमीनो एसिड्स को राइबोसोम के पास ट्रांसफर करते हैं, और जो राइबोसोम्स होते हैं ये मेनली क्या करेंगे, ये मेन सेलुलर मशीन है और इसी में हमारा जो प्रोटीन है वो सिंथेसाइज किया जाएगा। अब ये दो यूनिट्स में, अब देखो आपने सुना होगा एट्टी एस और सिक्सटी ये हमारे प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के होते हैं। तो जो हमारा यूकैरियोट्स है उसमें लार्ज मतलब इस तरह का हमारा जो राइबोसोम है वो दो यूनिट्स में पाया जाता है। पीछे वाली एक बड़ी लार्जर सब यूनिट होती है और नीचे वाली हमारी स्मॉलर सब यूनिट होती है। तो ये लार्जर सब यूनिट है वो सिक्सटी एस की होगी, स्मॉलर हमारी फोर्टी एस की होगी, और ये दोनों मिला के हमारी एट्टी एस सब यूनिट्स बनाते हैं। अब बोलोगे सर जोड़ के हंड्रेड एस क्यों नहीं, क्योंकि अब देखो राइबोसोम के बारे में डिटेल्स में हमने फर्स्ट यूनिट में फर्स्ट सेमेस्टर में बात की थी, तब आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा।
बाकी ये आपस में मतलब ये वैसे अलग ही रहते हैं। ये जब Translation होती है, यानी कि जब Protein Synthesis करते हैं ना, तब ये क्या करते हैं, आपस में पास आते हैं, वरना ये एक दूसरे से जो है इसी तरह थोड़ा सा दूर रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो मेन काम क्या होता है, जो स्मॉलर सब यूनिट है, जो आपको ये नीचे वाली दिख रही होगी, ये एम आर एन ए को पड़ेगी और जो लार्जर सब यूनिट है ये हमारे अमीनो एसिड्स को ज्वाइन करेगी। ये दोनों क्या चीज़ें हैं ना, ये आपको अभी आगे समझ आएगी। बाकी कोडॉन्स के बारे में बात करते हैं अब थोड़ा सा, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये जो कोडॉन्स होते हैं ये हमारा एक तरह से Genetic code भी हम इसको बोल सकते हैं, जो टॉपिक हमारा सबसे आखिरी वाला अभी देख लेते हैं। तो it is a information contained by the M R N A. अब आपको पता है हमने क्या देखा कि DNA से हमारा क्या बना, अभी DNA से हमारे यहाँ पे एम आर एन ए बना। अब जो एम आर एन ए है इसके अंदर क्या है भाई, इसके अंदर हमारी इन्फॉर्मेशन ही तो आई है। तो ये जो हमारी इन्फॉर्मेशन आती है ना, ये in the form of codons होती है। अब ये कोडॉन्स क्या होते हैं, तो एक ये ग्रुप होता है जिसमें तीन एडजेसेंट बेस पेयर पाए जाते हैं। अब अगर मैंने आपको बताया हो तो मैंने क्या बताया था कि ये जो हमारे, अ, जो भी इंफॉर्मेशन है वो हमारी बेस पेयर में होती है। अब बेस पेयर कौन-कौन से होते हैं, तो एडेनिन, यहाँ पे थाइमिन, यहाँ पे साइटोसिन, यहाँ पे ग्वानिसिन और हमारा यूरेसिल। तो ये दो हमारे प्यूरिन्स होते हैं, ये दो हमारे क्या होते हैं, पिरिमिडिन्स होते हैं। तो इनकी फॉर्म में हमारी इंफॉर्मेशन पाई जाती है। अब जो हमारा RNA होता है उसमें ये नहीं होता, बल्कि इसकी जगह यूरेसिल होता है। तो हमारी इन्फॉर्मेशन क्या बनेगी, अ, हमारा ए एडेनोसिन, यूरेसिल, साइटोसिन और ग्वानिन बनती है। अब ये जब आपस में जान कि इस तरह जब ये हमारे बनते हैं इस तरह, तो यहाँ पे यही तो बेस पेयर होते हैं। तो ये हमारे क्या होते हैं, आपस में सब जुड़े होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि हम तीन, अगर मैं मान लो इन तीनों को उठा लेता हूँ ना, तो ये तीनों का जो बेस पेयर होता है ये मतलब एक इन्फॉर्मेशन को ये तीन बेस पेयर की फॉर्म में कंटेन किया जाता है। तो इसको एक्चुअल में हम क्या बोलते हैं, कोडॉन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोडॉन्स बोलते हैं। तो जैसे अगर यहाँ और देखा जाए तो मान लो यू हो गया, फिर यहाँ पे मतलब ये हमारा है, ये हमारा स्ट्रैंड हो गया और इसके साथ जुड़े हैं, यू ए जुड़ा है, यहाँ पे जी जुड़ा है, यहाँ पे सी जुड़ा है, तो इस तरह। तो यहाँ पे अगर हम तीन उठा लें ये, फिर इनको तीन उठा लें ये, तो कोई भी जो हम तीन उठाते हैं ये हमारे क्या कहलाते हैं, ये हमारे Genetic code या फिर कोडॉन्स कहलाते हैं। तो जो भी इन्फॉर्मेशन है वो हमारी इन्हीं के रूप में यहाँ पे स्टोर होती है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको एक चार्ट शो करूंगा जो बहुत ही लंबा चौड़ा होगा, बस आपको घबराना नहीं है। तो उस फॉर्म में क्या होते हैं, हमारे सारे की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे स्टोर रहती है। तो I hope आपको ये अब बहुत ही डिटेल्स में अच्छे समझ आ गया होगा कि जो इन्फॉर्मेशन एक्चुअल में होती हैं वो हमारी स्टोर कैसे होती हैं। तो वो हमारी इन्हीं बेस पेयर के फॉर्म में स्टोर होती हैं और ये कोडॉन जो होते हैं ना, इससे हमारी ये सारे काम की जाती हैं। तो यहाँ पे ये समझ गए। अब यहाँ पे कोडॉन्स में हमारे ये चल रहे हैं, तो यहाँ पे जो DNA RNA के मतलब बेसिस के सीक्वेंस होते हैं, तो यहाँ पे जब हमारे जो Translation है यानी कि जो प्रोटीन की Synthesis है, अगर हमारे यहाँ पे जो राइबोसोम है वो जैसे ही ए यू जी, ये लगातार तीन जो हमारे कंटिन्यूस वाले तीन होते हैं ना, इसी को हम कोडॉन्स बोलते हैं। तो जैसे ही वो इन तीन को सेंस करेगा ए यू जी को, उसको यहाँ पे एक सिग्नल मिल जाएगा कि अब हमको जो है Protein Synthesis क्या करनी है, स्टार्ट करनी है। तो यहाँ से ए यू जी को जैसे ही सेंस करेगा वो स्टार्ट कर देगा कोडॉन, ये स्टार्ट कोडॉन्स होते हैं, तो यहाँ से ये प्रोटीन की Synthesis को स्टार्ट कर देगा। अब एंड कैसे करना होगा, तो जैसे ही वो सेंस करेगा यू ए जी को या यू ए ए को या यू जी ए को, जैसे ही वो इनको सेंस करेगा वो यहाँ पे क्या करेगा, ये मतलब स्टॉप कोडन्स होते हैं और ये सिग्नल मिलता है राइबोसोम क्योंकि अब आप जो है protein synthesis को स्टॉप कर सकते हो क्योंकि प्रोटीन हमारी बन चुकी है। तो कोडॉन्स का हमारा बहुत बड़ा रोल है, यानी कि एक तरह से ये हमारे किसी भी चीज़ के स्टार्ट बटन और एंड बटन होते हैं, यानी कि इसको चालू और बंद करने के लिए हमारे बटन की तरह काम करते हैं। तो एक सबका एक ब्रीफ इंट्रो आपको मिल गया। अब हम जल्दी से समझते हैं कि आखिर प्रोटीन हमारी बनती कैसे है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे भी हम बेसिकली तीन स्टेप का यूज़ करेंगे। पहला हमारा होगा इनिशिएशन, सेकंड होगा एलोंगेशन एंड थर्ड होगा हमारा टर्मिनेशन। अब इनिशिएशन का मतलब होता है स्टार्ट करना। तो स्टार्ट कैसे होती है? तो यहाँ पे स्टार्ट करने के लिए आप सबसे पहले ना इन सबको समझो कि ये सब है ही नहीं, मतलब अभी सिंपल ऐसे समझो। चलो मैं आपको नए पे ही बना के दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ देखो, देखो सबसे पहले क्या होगा, हमारा जो स्मॉलर यूनिट है, यानी कि जो हमारा राइबोसोम है ना, उसका जो स्मॉलर यूनिट है, सब यूनिट है, यहाँ पे हमारा एम आर एन ए आके कनेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब जब ये यहाँ पे जुड़ा है, जुड़ गया, उसके बाद हमारा यहाँ पे आता है टी आर एन ए। अब ये हमारा जो मैंने आपको सेकंड बताया टी आर एन ए, बाकी सब बाद में आएगा, पहले क्या आएगा, टी आर एन ए आएगा। अब टी आर एन ए का स्ट्रक्चर अगर देखोगे तो थोड़ा सा इस तरह का होता है, ये हमारा जाएगा, ये हमारा जाएगा, ये जाएगा, थोड़ा सा मतलब क्रिस क्रॉस की तरह थोड़ा आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हमारा मेन जो अमीनो एसिड्स है, मेन हमारा यहाँ पे पाया जाता है और ये स्ट्रक्चर होता है। तो ये देन आएगा यहाँ पे, और जब ये यहाँ पे आएगा तो ये इस तरह से पूरा हमारा यहाँ पे जुड़ जाता है, यहाँ पे इस तरह जुड़ेगा यहाँ पे। अब जैसे ही ये जो टी आर एन ए, जैसे ही वो सेंस करता है किनको, ए यू जी को, जो हमारे क्या थे स्टार्ट कोडॉन थे, जैसे ही ये ए यू जी को सेंस करेगा तुरंत क्या करेगा, यहाँ पे हमारा जो लार्जर सब यूनिट है, यानी कि जो राइबोसोम की हमारी बड़ी वाली सब यूनिट है, वो तुरंत क्या होगी, यहाँ पे आगे क्या कर जाएगी, अटैच कर जाएगी। क्या कर जाएगी, तुरंत यहाँ पे आके अटैच कर जाएगी और ये दोनों मिलकर हमारे क्या है, देन राइबोसोम कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे जो इसको सेंस करेगा तो उस टाइम पर यहाँ पे जो अमीनो एसिड्स आएगा उसका नाम क्या होता है, मीथियोनिन। क्या होता है हमारा, मीथियोनिन होता है। तो ये हमारा अमीनो एसिड्स आता है। तो यहाँ से हमारी प्रोसेस जैसे ही स्टार्ट हो जाएगी, कैसे, जैसे ही हमारा सबसे पहले R M R N A जुड़ा हमारा राइबोसोम के ऊपर, टी आर एन ए आएगा, वो जैसे ही सेंस करेगा ए यू जी पे, यहाँ सबसे पहले हमारा अमीनो एसिड बनेगा मीथियोनिन। तो मीथियोनिन अमीनो एसिड यहाँ पे आ जाता है और वो मतलब जैसे ही सेंस करेगा तुरंत ही हमारा, मतलब ये सब काम एक साथ होंगे, इमीडिएट होंगे। तुरंत हमारा स्मॉलर सब यूनिट थी, तुरंत हमारी लार्जर सब यूनिट साथ आएगी, यहाँ मीथियोनिन बन गया और यहाँ पे पूरा स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ से हमारा जो protein synthesis है उसका पाथ में यहाँ से मतलब उसकी synthesis जो है शुरू हो जाती है, वो प्रोसेस बनना शुरू हो जाती है। तो यही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है, आप यहाँ देख सकते हो। अब इसके बाद सेकंड हमारा स्टेप आता है इलोंगेशन। अब इलोंगेशन का मेन काम क्या होता है, यहाँ पे अब पेप्टाइड लिंकेज बनेगी। अब इसके लिए आपको जो है ये वाला डायग्राम बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा। तो कुछ नहीं है, यही वो डायग्राम है जो मैंने यहाँ बनाया है। तो ये हमारा स्मॉलर सब यूनिट है, ये हमारी एम आर एन ए है, ये हमारे स्टार्ट कोडॉन्स हो गए, और जो हमारा लार्जर सब यूनिट्स होती है ना, अब थोड़ा ध्यान से तो ना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। तो ये जो हमारी लार्जर सब यूनिट है ना इसकी राइबोसोम की, इसमें तीन साइट्स पाई जाती हैं। एक होती है हमारी ई साइट, एक होती है हमारी पी साइट्स और एक हमारी होती है ए साइट। अब जो ई साइट्स होती है ये हमारी होती है एक्चुअल में एग्जिट साइट होती है, इतना समझ लिया। अब जो कोई भी हमारा नया वाला जो आके जुड़ता है वो हमारा कहाँ जुड़ा है, पी पे जुड़ा है यहाँ पे। तो सबसे पहले हमारा टी आर एन ए आया, वो यहाँ पी वाली साइड पे आके जुड़ा और उसी ने इस ए यू जी को सेंस किया और उसी ने यहाँ पे मेथियोनिन जो हमारा पहला यूनिट था वो यहाँ पे सेंस किया और ये लार्ज राइबोसोम था इसको जाके कनेक्ट किया। तो सारा का सारा मतलब इस तरह हमारा पूरा काम करता है ये स्टार्टिंग, ठीक है, इनिशिएट हो गया।
अब क्या होता है यहाँ पे, ये पूरा हो गया, इसके बाद यहाँ पे क्या होगा नेक्स्ट, जैसे ही हमारे ये एमआरएनए इस तरह मतलब जैसे हमारा कन्वेयर बेल्ट चलती है ना, उस तरह ये हमारे आगे आगे ऐसे ऐसे मूव करते रहते हैं। तो जैसे ही हमारा ये रीड हो गया, अब आगे मूव करेगा मूव करेगा, जैसे ही जो नेक्स्ट वाले हमारे कोडन है उनको जैसे ही मतलब मूव मतलब रीड किया जाएगा, यहाँ पे दूसरा हमारा टीआरएनए आ जाएगा और वो टीआरएनए क्या करेगा, यहाँ पे नए अमीनो एसिड्स के साथ आएगा, जो हमारा क्या होगा, यहाँ पे ये न्यू है, इस तरह हमारा इस वाले पे जाके ये जुड़ जाएगा, यहाँ पे जुड़ गया, <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, अब यहाँ पे एक्चुअल प्रोसेस शुरू होती है एलोंगेशन की। अब यहाँ पे क्या होगा, ये वाला जो हमारा पी साइड है ना, ये हमारा मूव कर जाएगा ई की तरफ, यानी कि जो टी आर एन है वो हमारा इधर मूव कर जाएगा, लेकिन जो यहाँ पे अमीनो एसिड हमारा जुड़ा था पहला मीथोनिन वाला, वो यहीं पे इसको छोड़ देगा और खुद यहाँ पे यहाँ पे मूव कर जाएगा। अब जो अमीनो एसिड है इसका क्या होगा, तो यहाँ पे जो हमारा नया वाला टी आर एन ए आया था वो हमारा मूव करेगा पी की तरफ, यानी कि ये इस तरह हमारा मूवमेंट चलता है। पी पे जो था वो हमारा ई पे मूव कर गया और ए जो ए पे हमारा नया आया था वो हमारा पी पे मूव कर गया। अब जो पी पे यहाँ पे मूव किया है तो जो इसके पास आया था ना, इसके पास भी पहले से कोई अमीनो एसिड है, टायरोसिन होता है जो सेकंड वाला है, इतने डिटेल्स में आपको नहीं जाना, मुझे पता है, लेकिन यहाँ पे तो जो टायरोसिन है वो यहाँ पे आ जाएगा और वो टायरोसिन क्या करेगा, वो इसको मीथोनिन जो दूसरा वाला अमीनो एसिड ये छोड़ गया था उसको अपने साथ यहाँ पे बाइंड कर लेगा, तो ये दो जुड़ गए, <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वाली हमारी जगह खाली हो गई और यहाँ पे जो ये टी आर एन था ई पे पहुंचा, ये ई फॉर एग्जिट होता तो ये यहाँ से जो है बाहर निकल जाता है, कहा बाहर निकल जाता है। तो अब ये भी खाली हो गया, तो जैसे ये खाली होगा ये वाला हमारा इधर मूव करेगा और ए पे हमारा कोई नया आ जाएगा, चलता जा रहा है, यहाँ पे नए टी आर एन ए हमारे अमीनो एसिड्स को लेके आते जा रहे हैं। तो यहाँ से हमारे ये न्यू आता जा रहा है, आ रहा है न्यू, जो वो न्यू क्या करेगा, इधर मूव करेगा, पी वाला इधर मूव करेगा और ये बाहर निकल जाएगा हमारा। फिर हमारा होगा यहाँ जो नया आया वो इधर मूव करेगा, ये वाला इधर मूव करेगा, ये बाहर निकल जाएगा। और जो इधर से इधर मूव करता है ना वो अकेला मूव करेगा, यानी कि वो अमीनो एसिड को यहीं पे पी वाली साइड पे छोड़ कर जाता है। और जो ये वाली है, ये ए है, ये प्रोटीन को यहाँ लेके जाएगा और इस प्रोटीन को क्या करेगा, इधर जिन अमीनो एसिड को छोड़ के जा रहा है ना उनको यहाँ पे जोड़ता चला जाएगा, जोड़ता, और इस तरह ये हमारे जुड़ते चले जाते हैं। और इनके बीच जो बॉन्ड लगता है इसको हम पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं। कौन सा बोलते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं। तो इसीलिए ये जो पूरी चैन है इसको हम बोलते हैं polypeptide chain of amino acid, यानी कि अमीनो एसिड्स आपस में क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड की तरह कनेक्ट होते जा रहे हैं, तो पॉलीपेप्टाइड की एक चैन हो गई है हमारी। तो इस तरह पी वाले पे हमारे ये जुड़ता रहेगा, जुड़ता रहेगा। अब जैसे ही जो पी पे हमारे यहाँ पे जैसे ही वो सेंस करेगा यहाँ पे कौन सा, इन तीन में से कोई सा एक, यानी कि या यूएजी या यूएई या फिर यूजे, जैसे ही वो इनको सेंस करेगा वो यहाँ समझ जाएगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, भाई ये हमारे स्टार्ट कोडन है, वो यहाँ पे इनको छोड़ देगा और स्टॉप कर देगा। और स्टॉप करने के बाद वो यहाँ से नया आएगा नहीं क्योंकि ये स्टॉप हो गई साइकिल, तो ये इधर जाएगा और ये जो पॉलीपेप्टाइड की चैन है इसको यहाँ छोड़ के ही तो जाता था ये वाला इधर, तो इसको ये अमीनो एसिड को यहाँ छोड़ के तो ये पूरी पॉलीपेप्टाइड चैन हमारी अलग निकल आती है और ये अलग निकल के हमारी एक पूरी चैन हो जाती है। अब ये आखिरी में ऐसा नहीं कि बन जाता है, जैसे ही हमारी ये पूरी पॉलीपेप्टाइड चैन बाहर निकलती है, इसमें कोई हमारा जो एक्स्ट्रा वाला डिलीट करना होगा वो डिलीट होगा, प्रोटीन फोल्डिंग होगी और आखिरी में जाके ये प्रोटीन फोल्डिंग मतलब प्रोटीन का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो वो इस तरह का आपको देखने को मिलता है। तो ये प्रोटीन फोल्डिंग होगी और आखिरी में जाके ये पूरा का पूरा हमारा प्रोटीन जो है फॉर्म होती है। तो वैसे ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक था, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझाया। तो यहाँ पे इन सब के बारे में आपने अच्छे से पढ़ लिया था, थोड़ा बैक करके देख सकते हो। और ये स्टार्ट कोडन, ये एंड कोडन, स्टॉप वाले स्टेप तीन थे, इनिशिएशन, एलोंगेशन, टर्मिनेशन। इनिशिएशन में सबसे पहले क्या होगा, ये मैंने बताया, हमारा एमआरएनए स्मॉल राइबोसोम पर जुड़ा हुआ है, ये टीआरएनए आया, उसने जैसे ही एयूजी को सेंस किया जो हमारे स्टार्ट कोडन थे, उसने यहाँ पे स्टार्ट किया, पहला अमीनो अमीनो एसिड मिथियोनिन जुड़ता है आगे, ठीक है। उसके बाद ये जुड़ गया हमारा, तुरंत ही लार्जर सब यूनिट जुड़ जाएगी और यहाँ पे एलोंगेशन प्रोसेस हमारी स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पे। अब जो मीथियोनिन है उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा अमीनो एसिड है वो टायरोसिन जुड़ता है। यहाँ पे इतना डिटेल आपको नहीं जाना, तो वो हमारा नेक्स्ट क्रॉस करेगा, टायरोसिन जुड़ेगा। और जैसे यहाँ पे क्या होगा, ये मीथियोनिन हमारा जो ये टायरोसिन टीआरएनए है वो इधर मूव करेगा, यहाँ पे मीथियोनिन को छोड़ देगा। यहाँ पे जो टायरोसिन वाला टीआरएनए है वो इधर मूव करेगा, टायरोसिन के ऊपर मीथियोनिन जुड़ जाएगा अलग, फिर यहाँ पे एक नया आएगा वो इधर मूव करेगा, ये इधर करेगा, देन टायरोसिन मीथियोनिन हमारे नेक्स्ट वाले अमीनो एसिड पर जुड़ जाएंगे, ये इधर मूव खाली करता रहेगा, ये वापस जाता रहेगा, नए अमीनो एसिड्स को लेके आता रहेगा। तो टीआरएनए एक्चुअल में कोई खुद अमीनो एसिड नहीं है, टीआरएनए सिर्फ अमीनो एसिड्स को लेके आ रहा है, यानी कि वो यहाँ से इसको जो खाली गया, नए अमीनो एसिड को यहाँ से लेके आ रहा है, जल रहा है, इस तरह हमारे साइकिल चलता जा रहा है। अमीनो एसिड्स हमारे यहाँ पे अलग अलग आते जा रहे हैं और इस तरह पूरा हमारे चैन बन जाता है, जो फाइनली इसमें डीएनएशन प्रोटीन फोल्डिंग हो गया, हमें प्रोटीन जो है देखने को मिल जाता है। तो जो मैंने बातें बताई वो यहाँ पे लिखी हुई है, कुछ भी अलग नहीं है, आप इसको रीड कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वाला प्रोटीन सिंथेसिस भी बहुत अच्छे से सिंपल तरीके से समझ आ गया होगा। तो अब हम आखिरी में बात करें अगर inhibitors ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में, तो ये मेनली क्या होते हैं जो प्रोटीन सिंथेसिस को बनने से रोकते हैं। अब ह्यूमंस के अंदर तो बन रही है, लेकिन जो बैक्टीरिया वायरस हैं अगर हम उनके प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देते हैं ना, तो वो अब बाद में ग्रो नहीं कर पाएंगे और वो मर जाते हैं। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल होता है रिसर्च और मेडिसिन में, दवाइयाँ वगैरह बनाते हैं, मेनली जो एंटीबायोटिक बनाते हैं, क्योंकि जितने भी हमारे बैक्टीरिया वायरस है उनको हम जो है इस प्रोटीन सिंथेसिस को रोक के मार सकते हैं। तो जैसे हमारा एग्जांपल स्ट्रेप्टोमाइसिन हो गया, टेट्रासाइक्लिन हो गया, क्लोरैम्फेनिकॉल हो गया, इराइथ्रोमाइसिन, इन सबको आप सीनियर जब हो जाओगे तब आप अच्छे से पढ़ोगे। बस आप इतना भी कह सकते हो कि inhibitors क्या होते हैं जो इनको रोकने का काम करते हैं और प्रोटीन सिंथेसिस को रोकेंगे। तो ये सारा हो गया। अब Genetic code के बारे में मैंने आपको पहले बता दिया था और ये एक स्ट्रक्चर हो गया रफ। तो आई होप अब आपको जो है सारा का सारा यहाँ पे समझ आ गया होगा। बहुत बड़ी वीडियो हो गई, लेकिन हमारे जो है सारे ही टॉपिक यहाँ पे कवर हो गए हैं। अब देखो, अब वीडियो हो गई लेंथी, तो सेकंड पार्ट में हम बात करेंगे प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स के न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में, कैटाबॉलिज्म क्या होती है, हाइपर यूरिसेमिया क्या होता है, गॉडिसी क्या होता है, इन सबको हम नेक्स्ट वीडियो में जो है बात करेंगे। तो अगर आपने वीडियो जहाँ तक देखी है तो भाई बहुत बहुत थैंक यू, और आप जो है भाई कमेंट करके जरूर बताओ भाई किस किसने जो है इतनी लंबी वीडियो देखी है। अब आपको मेरा सत सत नमन है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बाकी बात करते हैं। तो अब आप जो है Nucleic एसिड की डेफिनेशन कमेंट सेक्शन में लिख देना। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स के न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में। तो तब थैंक यू, जय हिंद, अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।